नए विडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। नमामीशि मीशान निर्वान रूपम विभूं व्यापकम ब्रम्ह वेदस्वरूपम निजम निर्गुणम निर्विकलपम निरिहम चिदाकाश माकाश वासं भजे हम। आज आजादी का दिन है। और हर साल हम इस जलसे में किसी ना किसी बड़े व्यक्ति को बुलाते हैं। लेकिन इस साल हमने किसी मंत्री या किसी बड़े आफिसर को नहीं बुलाई। बलके आपने ही आफिस के एक बहुत पुराने साथी शिरी गंगराम जी को मैं माने खसूसी यानी चीफ ग्यस्ट बनाया है। आई शिरी गंगराम जी आए। चो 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 दोस्तों अगले साल हम जब ये जलसा मना रहे होंगे तब तक शिरी गंगराम जी रिटार हो चुके होंगे और हमारे दर्मयान नहीं होगे। लेकिन एक मुनिस्पल कमिशनर की हसियत से मैं इतना जरूर कहूंगा कि ये हमार लिए एक बहुत बड़ा नुकसाल होगा। आज की दुनिया में शिरी गंगराम जी का नाम इमांदारी की एक मिसाल है। मैं इतना जरूर कह सकता हूँ कि शिरी गंगा राम जी का नाम गंगा की तरह महान है और पवित रहे एक्स्कूज मी सर येस मैं प्रेम कुमारी की तरफ से दोशब कहना चाहिए हाँ जरूर आए कमिशनर सहाब ने बिल्कुल सच कहा इनकी महानता की सबसे बड़ी मिसाल तो य प्रेम कुमार जी अपनी तरफ से एक लाक रुपए का तोफा पेश करना चाहते हैं जो इसहार के साथ महकरा है आए प्रेम कुमार जी अज़े एक मिनिट प्रेम कुमार जी शहर के बहुत बड़े बिल्डर है बहुत ज्यादा दौलत वाले रईस आदमी इस्ददार इनसान है मगर मिनस्पल काउपरेशन की सॉफिस में मैं अकेला कलार कैसा हूँ जो इनकी तरकी की रा में हमेशा रुकावट बना रहा मैंने इन्हें कभी कोई गयर कानूनी बिल्डिंग बनाने नहीं दी और अगर इन्हें बनाई तो मैंने तोड़वा के रख दी इन्हें ने मुझे हर तरीक ऐसे खरीदने की कोशिश की मगर मैं नहीं बिका क्योंकि मैं अपनी खीमत जानता हूँ ये मिट्टी का मामूली सा पुतला लाकों के भाव कैसे बिख सकता है लेकिन आज आज आप सब के बीच मेरे भविश्य के नाम पर इन्होंने मुझे खुलयाम एक लाक रुपिया रिश्वत देने की कोशिश की है ताकि मैं अपनी नौके के आखरी साल इनकी किसी गहर कानूनी बिल्डिंग को तुड़वाने की कोशिश न करूँ मगर मैं तुड़वाऊंगा अपना फर्ज जभा के रहूँगा करणा तुम्मगा राम तुमनेरी बात बेजद की करती है इससे में याद रखो पाल कि महा मेरे कपड़े प्रेस कर दिये हां भीता हो गये वाह वाह कैसे है ऐसे लगता कि होड़ल तार्ज मängeल की लॉण्री से आय फिर् Isang पूछ तो ऐसे रहे हैं जिसे आज तक आप ही करते आए हैं नहीं किये जब तुम बीमार पढ़ जाती हो यह मेरे पिदाजी महीनों बीमार थे तुम इंके सिवा में लगे रहे ते विजा कौन सवाल का था अर्दाइगनी जी जिन्देगी की स्टेज पर बाप के साथ साथ मा का बेर अलदा किया है मैंने ओफोँ आपके पास तो हर सवाल का जवाब मौझूद है बहुत जरूरी है इस इस दुनिया मेई जिस इनसान के पास हर सवाल का जवाब नहीं होता है कभी-कभी उसकी अपनी आज पहली बार मेरा बेटा इंटर्विव देनी जा रहा है, आर्किटेक के नौकरी के लिए आज मेरे बरसों के सपने पुरे हो गये बरसों से इसी आस पर जी रही हूं कि एक दिन मेरा बेटा बड़ा हो जाएगा अपनी आचज से निकल कर दुनिया के बाजार में जाएगा इसार कमायगा, नाम कमाएगा अपने माबाप की छोली, खुश्यों से बर देगा बस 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 वक्त से पहले सपने देखना बंद करो क्योंकि एस सपनों का परेंदा बहुत उपर उड़ता है इंसान उतना उपर नहीं उड़ सकता है, इंसान को चाहिए कि उतना ही उपर उड़े जहां से वापसी में उसके पर साथ दे सके, उतरते वक्त तूट ना जाए, तुम सिर्फ विजय की काम्याभी की प्रात्ना करो और कुछ मत करो, बाबुजी, हाँ मेटा, फाइल तयार कर मेरे बाबुजी सरस्वती के पुजारी है, मगर लक्ष्मी मा, मैं तेरा पुजारी हूँ, वो ग्यान और तालिम के पुजारी हैं, और मैं दौलत का पुजारी हूँ तुम गंगाराम के बेटे हो? जी हाँ गंगाराम, वर्मा, क्या सर? तुम्हारे पिता, मिंस्पल कॉर्परेशन में खायर कानूनी बिल्डिंग तोड़ने के महकमे में काम करते हैं क्या? जी हाँ सिदा क्या? तुमने प्रेम कुभार क्या नौगई कर ली? फरे जी साद्मी से बात करने को मैं अपना नोगई कर ली? वो मुझको साथ हजार रुपया तंख़ा दे रहे हैं और आजको साथ हजार रुपया किसी बड़े आफिसर की भी तंखवा नहीं होती तो तुम्हें साथ हजार तंखवा नहीं दे रहा है बलकि रिश्वत दे रहा है सिर्फ इसलिए कि तुम मेरे बेटे हो तुम्हारी जे भर कर वो मुझे खरीदना चाता है और मैं मैं उस इमानदार कॉंस्टेबल जमना परसाथ का बेटा हूँ जिसने फाते कर लिए मगर रिश्वत के पैसों से कभी रोटी खरीद करनी खाई बेना दवाई की बीमार पत्नी घुट घुट के मर गई मेरी मा मर गई मगर उसे दवाई नहीं खरीदे उन पैसों की उस इमानदार दादा के बोते हो तुम तो क्या यह जरूरी है हमारे बुज़ूर्गों लोजब बेवाकुवी की वो बेवाकुवी मैं भी करूँ किसी बेमान आदमी की आकाम करना चोरी से बड़ा जुर्म है यह जुर्म उस वक्त होगा जब यह भी कोई जुर्म करेगा लेकिन मेरा बेटा इमानदार इसे काम करेगा शराफत की रोटी कमाएगा देखो लक्षमी तुम आज इसकी हिम्मत बढ़ारे हो कर पच्ता होगी याद रखना नहीं मुझे अपने उलाद पर पूरा विश्वास है अच्छी बात है मैं भी देखता हूं कि बेटा अगर किसी बेमार आदमी की याद काम करे तो ऐसी मा का विश्वास कितने दिनों तक सलामत रहता है मैं भी देखता हूं बेटे ये का हमारी जमीन का प्लान है पसंद आया कुमें अच्छा है एरिया के हिसाब से आप लोगों ने एफसाइब बहुत बढ़ा चड़ा के दिखाया है मुंसबल कॉर्परेशन से पास नहीं करेगी बेटे अगर तुम इस प्लान को अपने पिता गंगा राम से पास करवा दो तो समझ लो कि तुम अपनी जिन्दगी के इमतहार में पास होगे विजे इस काम के हो जाने के बाद हम तुम एक ऐसा तौफा देंगे जो तुमने अपनी जिन्दगी में अपने सपने में भी नहीं सोचा होगा हाई जेदी सपना जी लीजे तौफे का नाम लिया तौफा खुछ चलकर आ गया विजे ये मेरे बेटी सपना है सब्सक्राइबी हिसा सब्सक्राइब कर लृब कि अधि सब्सक्राइब इमारत नहीं बन सकती तुम इस पर 10-10 बनाना चाहते हो और साथ मैं प्रेम कुमार घडिया सेमेंट कॉक्रिट इस्तमाल करके अधर इंसानों के जिन्दगी से कहल जाए पिताजी यह मेरी जिन्दगी का सवाल है आपके एक दस्तकत से मेरी जिन्दगी बन सकती है तुम्हारी तो आपका बाशन सुनने नहीं आया हो पिताजी आपका खोगला बाशन सुनते सुनते क्या दिया हाथ तक आपकी इमान दारी और शरावन ने आपको जब से होश समाला है मां के तन पर दो सारी के सिवा तीजी सारी नहीं देखी तो हार आता तो लोगों के घर में घी के दिये जलते लेकिन इस घर में मट्टी का दिया बड़ी मुश्किल से जलता पिताजी सारी जिन्दकी दाल सुकी सब्दी और रोटी के अलावा क्या पका इस घर में कितनी बार कहा आप से, इस खंडर के से मकान को, इस मनुज मकान को बेच कर कोई नया मकान ले लिजिए, मकर जिद, नहीं, बज़र्गों की निशानी को बेचा नहीं जाता, ये जवाब देखकर मुँ बंद कर दिया आपने स्कूल से लेकर कॉली तक सारी जिन्दगी कॉमपलेक्स का, ऐसासे कमतरी का शिकार रहा लड़कों के अच्छे-च्छे कपड़े देखकर, उनकी मोडर साइकल, उनकी गाड़ियें देखकर मनी-मन जलता रहा और खुद को कोज़ता रहा कि ऐसे कंगाल गरीब घर में जनम लेने से तो बेतर था, कि मैं जनम लेता है मर क्यों नहीं गया क्यों को मुझे बोलने दो, बहुत सब्की है मैंने आज तक आज जब पैसा कमाने का मौका आया, तो आप अपनी इमानदारी का भाशन सुना कर अपनी तरह मुझे भी कंगाल बनाने के कोशिस कर रहे हो मगर नहीं, मैं बनने वाला नहीं, मुझे पैसा चाहिए, दौलत चाहिए चाहिए, इसके लिए मुझे जमीन और आस्मान आपस में क्यों न मिला न पड़े, मैं मिला कर रहूँगा पिताजी, अगर आज आपने इन कागज़ात पर दसकत नहीं किये, तो मैं इस घर को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ कर चला जाऊँगा चले क्या जाओगे, बिटे, तुब तो पहले ही जा चुके हो, अपने आपको एक दौलत वाले की मंडी में बेच कर, आज बहाना बनाकर हम लोगों से रिष्टा तोड़ने आये हो, मैं जाता हूँ बिटे, मैं सब जाता हूँ, लेकिन मेरे एक बात याद रखना बिटे, तुम्हारी उमर मेरे तजरुबे से बहुत कम है, तुमने अतनी दिवालिया नहीं देखी है, जितनी मैंने तुम जैसे बिखने वालों की बर्बादिया देखी है, एक दिन आएगा, जब तुम छाती पीट पीट के दुनिया को अपनी बर्बादी का किस्सा सुनाना चाहो तुमने वाला कोई नहीं होगा, सिर्फ रोने वाले तुम होगे, सुनने वाला कोई नहीं होगा, कोई नहीं होगा, ठीक है सुनिये, वो जा रहा है, उसे रोकिये ना चाहने तो नक्षमी, चाहने तो इसे, इस वक्त ये खुदगर्जी की घोड़े पर सवार, बर्बादी की तूफान मुड़ता हूँ चला जा रहा है और ऐसे सवार को वक्त के थपड़, और जमाने के ठोकर की सिवा कोई नहीं नोग सकता, शायद भगवान भी नहीं नोग सकता ऐसे, जान जैसे सर टेजमी विजय तुम्हारे चेहरे की किताब कह रही है कि तुम नाकामियाब लोटे हो, मगर फिक्र मत करो बेटी, कामियाबी और नाकामियाबी तो जिन्दगी के दो पहलू है, तुम नाकामियाब हुए तो क्या हुआ, मैं अपने वादे से नहीं बदलूँगा, मगर मेरी एक शर अपने शादी के बाद मेरी बेटी तुम्हारे घर नहीं, तुम्हें मेरे घर आके रहना होगा, सर, आपका हर हुकम सर आंखो पर, आप जैसा चाते हैं वैसे होगा, यह तो आपका बड़पन है कि आप, आप मुझे अपने चद्मों में शरन दे रहे हैं, आप महान है, सर, मैं अजी शादी के तैयारियां करता हूँ, हपी. कि इस वालाद पर मैंने अपना सब कुछ लुटा दिया जिसके भविश्य के लिए अपना पेट काट काट कर उसे आला तालीम दिलाई क्या नसीब है हमारा वस वालाद हमसे शादी की इजाज़त एक तरफ हमें शादी की खबर तक नहीं की वाँ भाई मान गए प्रेम कुमार को उसने अपनी बेटी सपना की शादी का वदा तुम से किया और शादी कती विजे के साथ वो भी सर्फ इसलिए कि वो विजे के बाप गंगाराम से अपने रुकी हम पूरी करा सके हमने तिन रात महनत करके अपना खून पसिना बहा कर प्रेम कुमार की कमपनी को जमीन से आसमान तक पहुचा दिया नारंग आज के बाद हम किसी और के लिए नहीं अपने खुद के लिए काम करेंगे पैसा मेरा होगा और दिमाख तुमारा ओकी नाम ज़ि अरे माती मिले, मेरा फूर्चान बाकता का आरे तेरा संचान तक पिछा नहीं छोने वाली हेरे भी भी भाण फटा बटा बटा गंगराम और जहा कुदी आरे, करो तो नहीं मेरे बाई जो कि बाबुजी मैं बता जी इसको दुसरा बेता हुआ हम लोग बच्चे का सख्का देने को बोल रहे हैं यह मुझत अगले पुल चंद फिर बच्चा हुआ क्या करू किरो शादि मेरी देर में जाओ तो बच्चा भी होगा शरम किरो यार उसम The विःस थिन्ट के निन इंग हावाले कर दो आप़िक पैसे, तो ठोड़े देता हो जो बच्छे सान्याना ड़का रही है है बाबो जी, तुम भी कुछ दो ना मैं किस खुशिवे कमाल हो गया, तुम ना खबर नहीं, तुम दादा बन गया क्या? विजय बाब गया, बेटा हो गया सच मैं दादा बन गया लेश्मी लेश्मी, बाहर आओ, खुशकबरी है क्या हुआ, कैसे खुशकबरी अरे, तुम दादी बन गयी मैं दादा बन गया, विजी के घर बेटा पेदा हुआ है खुशकबरी सुनाई, लाहा हमारी बक्षिष अरे, बक्षिष महीं देता हूँ यह लो, यह लो, चौँ, खुश रो खुशन, आज, आज मैं फिर जन्मा हूँ यह बुड़ा गंगाराम बच्चा बनकर इस दुनिया में फिर जन्मा है अरे, देखना, अब देखना, मैं अपने पोती को कितना महान इंसान मनाता हूँ फरात की तरह मदबूत, जमान का सच्चा चरित रहसा कि जिस महले सो गुजरेगा तो लोग कहेंगे, यह नौजवान है ना उस भूड़े गंगाराम का पोता है बूड़े गंगाराम, गरीब गंगाराम का महान पोता क्या हुआ गंगाराम, फिर जिस दादा को उसके पोते के पैदा होने के कोई खबर नहीं देदा, उस दादा को पोता पालने के लिए को लेगा मजे मेरे बेटी ने खबर तक नहीं दी किसका पला के लिए फिज आपालने के लिए खुर लेगा कि आली अले जए यो रूना नहीं करा नाना की ओरा कि आप अब आप आप यहाद नाना के मुझे पिशाप कर लिए बेशर्ट कोई बात नहीं सबाल इसे तरी डेड़ी अभी नजरह देरी हो गया प्रॉबलम बैटे आपने मुझे याद किया बिटे मुझे तुमसे खास काम है खासका कुछ दिन हुए रंजीत और उसका पार्टनर तुम्हारे पिता के घर गए पिता जी के घर क्यों उनके घर का प्लॉट खरीद रंजीत शायद वो पिता जी को नहीं जानता वो अपनी जान दे देंगे लेकिन घर कभी नहीं बेचेंगे लेकिन विजय बावु वो प्लॉट हमें किसी भी कीमत पे बिलना चाहिए बहुत बेहतरीन प्लॉट है हम करोड़ों कमा सकते हैं डैड़ी मेरे जिद्धी बाप को जानते हुए भी आप उस घर को खरीदने के सपने देख रहे हैं वो उस घर को कभी नहीं चुड़वाएंगे क्यूंकि वो घर उनके लिए घर नहीं एक मंदर है इंसान तो एक तरफ अगर भगवान भी उसे खरीदने के लिए आ जाना तो म अगर वो मकान मैं तुम्हें दिला दू तो बजूल की बहस मत करो सपना शर्ट लगा कर देख लो वीजे जहां मर्द की बुद्धी जाकर खत्म हो जाती है वही औरत की बुद्धी शुर हो जाती है क्या मतलब है तुमारा एक बाप को अपनी अलाद असल होती है और अलाद बनेगा उस मकान का नाम होगा विजे सपना हाव और उस मकान की सुनेहरी चावी है हमारे पास हमारा मुन्ना रवी यह हमें वो प्लाट डिलाएगा इतनी रत नहीं बच्चा कुण छोड़ गया है इससे कोई छोड़का नहीं गया है बाबुजी यह आपका पोता रवी है हम इसे यहां लाए है अरे बहुत तुम पीजी तुम यहां हा माजी बाबुजी आप लोगों का शीरवाता इसलिए बच गया है वरना हम दूना जैर खाकर अपनी जान दे दते है क्या क्या हुआ था अब इसंसे नोक राणी उठा है बाबुजी अगर वं पक्रीना जाती तो आज रवी आपके सामने नहुता में क्या है आपने दादा के पहस आजा है कздना सा है कैसे आपने दादा को पैचान अधा का जुकर है कम से कम, उता तो मुझे पहचान रहा है, और आज की दुनिया में बेटा अपने बाप को नहीं पहचानता है, है ना बेटा, चौड़ा माची बीती रो बेटी, बाबुजी बाबुजी, हम अपने केप शर्मिंदा है, हमसे गलती हो गई उसकी सजा दीजिए हमें, मकर एक पर माफ कर दीजिए लेकर तुम उसे चाहते क्या हो? सिर्फ इतना कि आज से आप दोनो रवी के साथ हमारी घर रहेंगी, हम आपको लेने आए हैं बाबुजी बाबुजी, मैं चानती हो, आपको मेरी पिताची के घर में रहना गावार नहीं होगा इसलिए इनोंने एक खर अलग से ले लिया है, हम सब वहीं मिलकर रहेंगे नहीं बुख, मैं अपना ये पुर्खों का मकान छोड़कर कहीं और कैसी जा सकता हूँ देखिए, अब ज्यादा जित मत कीजिए, बहुत दिनों बाद मुझे अवलाद का सूप नसीब हो रहा है मेरे उजड़े आचल को मेरा फूल जेसा पोता सजा रहा है बेटी समान बहो का प्यार मिल रहा है ये, ये सब मुझसे मत छिनिये जिंदगी के थोड़े दिन रहेंगे हैं इन्हें हस्ते गुजर जाने दीजिए मैं आपके सामने हाँच जोड़ती हूँ, भीक मांगती हूँ बुझसे मेरे उलाद का सुख मत छिनिये, हाँ के दीजिए, हाँ एक, बहुत पुरानी कहावत है जो आच सच साबित हुई बुझरों कहना है कि माबाब, भगवान के पैदा किये वे वो नौकर हैं जो उलाद को मुफ में तोफे में मिल जाया करते हैं चलो, आज मेरा पोता जीत गया और उसका दादा हार गया बाबजी बस पेटा, बस बस दादा जी दादा जी हाँ बेटा ये लीजिये क्या बेटा? इंविटेशन कार्ड इंविटेशन कार्ड? किस बात का है? कर पैरेंस देहे आपको और दादी मा को में इससा चलना होगा मैं भी प्रोग्राम में इससा ले रहा हूँ अच्छा आप चलेंगे ना? हाँ बेटा तुमारा प्रोग्राम और हमने चलने के भी ऐस हो सकता है? कि यहाँ तुमारे ममी डेडी का नाम लिखा था उनको काटकर हमारा नाम किस ने लिख दिया इस पर? मैंने दिन भर घर में बैटकर आप यह सिखाते हैं बच्चे को माबाप के खिलाफ उसके दिल में जहर भरता है नहीं मैं अपनी उलाद के खिलाफ अपने पोते के दिल में जहर भरूँगा अरे बोलते वक्त यह तो सोचा कर कि तू क्या बोल रहा है? किससे बोल रहा है? मैं सब समझती हूँ पिताजी जिसन से मैंने और विजनी शादी की है हम आपके दिल में काटे की तरह चुप रहे है बहु कुछ छोटे बड़े का लिहाद है कि नहीं? आप चुप चा बैखे रहे है पड़ी आई मुझे लिहाद सिखाने वाली दिन बड़ मेरी और बढ़काते रहते हैं और कहते हैं लिहास है के नहीं? कल को बड़ा होगा तो हमारी घरद़न ही काटवे और तो आइस्ता बहु आइस्ता जाहिल और लोगारे के मर्थ बैड बक्रियों की तरह दबा कर रखते 하ोंगे लेकिन मैं दबने वाली नहीं हूँ कभी भूल कर दो बार ऐसा काम मत करना है वो काड़ो हमारा नाम काड़ कर अपने माबाप का नाम लिखोस पर इसकी कोई जरूरत नहीं मैं खुद कर लोगा चलो बेटा दातो जी दातो जी कर दो मत करें सते है ची कि हूँ जो बोलगा वोही पाएगा तेरा किया आगे आएगा सुख दुख है क्या खल करनों पाए जैसी करनी बैसी भरनी जो बोलगा वही पाएगा तेरा किया आगे आएगा सुख दुख है क्या खल करनों पाए जैसी करनी बैसी भरनी जैसी करनी बैसी भरनी सबसे बड़ी पूजा है मत पिता की सेवा सबसे बड़ी पूजा है मत पिता की सेवा इस मत वालों को ही मिलता है ये मौका हाथ से अपने खोमत देना मौका ये खिदमत का जन्नत का दर खुल जाएगा तेरा किया आगे आएगा सुख दुख है क्या भल कर मौका जैसी करनी वैसी भरनी जैसी करनी वैसी भरनी चाहे न पूजे मूरत चाहे न तेरत जाए तो इनका दिल खुश रखे तो इश्वर खुश हो जाए बगदाल तुझ का मिल जाएगा तेरा किया आगे आएगा तुक तुक है क्या फ़ल करों आगे जैसी करनी वैसी भरनी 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 जाबाज बिटे शाबाज इस बच्चे को देखकर ऐसा लगता है कि हमारी सभीता अभी मरी नहीं जिन्दा है बड़े खुशनसीब है वो माबाप जिनकी गोदी में भगवान ने ऐसा बच्चा डाला मैं उसे मिलना चाहूँगा जाओ बीटे अपने माबाप को बुला कर लाओ अब मैं मेर साहब से दर्खास करूँगा कि वो इस्टेश पर तर्शीफ लाएं दादा जी दादा जी चलिए चलिए ना दादा जी हाँ चलिए दादी जी आप भी आपने बोला था ना मामी पापा को स्टेश पिलना निकले मांगर मैं उनको लाएं जो ममी पापा से भी बढ़कर है यह मेरे दादा जी यह मेरी दादी जी आपने इस बच्चे को बहुत अच्छे संसकार दिये हैं मैं चाहूंगा आप दो शब्द यहां बोले प्लीज हमने कभी सुना था के संसार में पोता अपने दादा का दूसरा जनम होता है शाय सही सुना था जी जन्दगी खेट की तरह है जहां इनसान किसान की तरह पाप और पुन्य की बीज बोता है और वह बीज उसे फल की शकल में इसी संसार में पोते की तरह नसीब हो जाते हैं मैंने मैंने हो सकता कभी कोई बहुत पुलने का काम किया था जो भगवान ने मुझे इसी जनम में मेरे जीते जी ऐसा पोता नसीब लिए मेरे पास और कर लेंगों कोई अलफाज लिए बहुत दिलने बादे क्या बात है आज नीन नहीं आ रही क्या सिर्फ आज ही क्या सपना मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे बाबुजी हमारे जिन्दकी भर की नीन खत्म कर देंगे अगर रवी हमारे साथ इसी तरह बत्तमीजी के साथ पेश आता रहा तो इसमें कोई शक नहीं कि वह बड़ा होकर बीट चुराई कंदर हमारी बेज़ती कर देगा सपना इसलिए मैंने फेसिला क्या है कि रवी को बुढ़ा बुढ़ी से दूर किसी बोलंग स्कूल में भेश दूं रवी को यहसे क्यों बेज रहे हो अरे जिस काम के लिए तुम अपने मापबाप को बहला ब्हाला कर यहा लाए वह काम तो हो गया है अरे उनको यहां से निकालो ना जिनके कारण रवी बत्तमीज होता जा रहा है अब इनकी ज़रूरत भी क्या है समझे तुम ठीक कह रहे हो सपना कूड़े कच्रे को जादा दिन घर में नहीं रखना चाहिए वरना बद्बू बढ़ जाती है इस गंडिकी की सफाई मैं कल खादे मने इस वर शादे में नहीं रखनुम बढ़ी बद्बू बढ़ी पादे जो hal चाहांग उर स्वाफs कर लादा थुमी ओजल के वाद・ चाहária प्लकेजी? तुझे माफ कर दो आज मैंने तुम्हारा बहुत बड़ा अपमान किया लेकिन तुम्हारी कोक तुम्हारा यह अपमान करती इससे बहतर था कि तुम्हारा सुहाग तुम्हारा अपमान करें है लग्षमी मेरे हटों कि अवापमान तुम सह जाती लेकिन अगर ऐसे यापमान तुमारी अवलाद करती तो तुमारे कलेजे के टुकलेट टुकड़े हो जाते इसलिए मैंने यह सब किया चाल बूच कर किया चलो लक्ष्मी इससे पहले कि हमारी अवलाद हम यहां से ठोकर मारके धक्या मारके बार निकाल दे हम अपने घर चलते हैं हाँ चलो चलो दादा जी दादा जी अब कहां जा रहे हैं मैं भी अपके साथ चलूगा मुझे भी अपने साथ ले चलिये ना कि अपने दादा का पोता है ना ? अपने दादा की बात याद रखना बेटा जिन्दगी में बड़ी से बड़ी मुसीबत आ जाए कभी हमत मत हरना कभी रहना मत कभी आंसू मत माना बेटा रवी चलो बेटा अंदर चलो नई मैं दादा जी को कही ने जाने दूंगा बेटा, मैं तुम से कराओना कि अंदर चलो नहीं, मैंने काई नहीं तॉनगा रो मैं तुम से कराओना कि Yées आना चलो अंदर दादाजी दादाजी ए सालिक चाटा भानने से पहले ये तो सुचलिया होता कि किसके गाल पे मार रहा है और किसके कलेजे पे लग रहा है चलो सुनिए नमस्ते गंगा राम जी यहां तो हमारा घड़ता ये बिल्टिंग कहां से आ गई अरे आप हैरान क्यों होते हैं आपके बेटे विजय बाबु ने आपका पुराना मकान तोड़वा कर ये नई बिल्डिंग खड़ी कर दिया है अरे पड़ोशियों अरे महले वालों अरे मैं लूट गया अरे मैं बरबाद हो गया अरे मैं क्या करूँ है अरे मेरी घरणार की पीदा हुई हाई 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 कुण मैं कोई भी नहीं है अरे मेरे दोरा नम आरे मेरे लिए काफ़न मेरे लिए रखी का समान हुआ ही नहीं हुआ मैं टेलीफ़न कर दिया है एगर अगर कफ़न की दियर हो रही है तो पेटरोल च्ठा मुझे आग लगा दे रहे पैसे दो अभी बैट्रोल लाकर देता हूं मरते वे इंसान से पैसे मांगता है तो बोला टाइको था अरे फुल जन फुल जन क्या वा कोई कोई मर गया है क्या अरे भाई गंगा राम कोई नहीं मरा मैं मर गया अरे अरे तु तक्दीर वाला है कि तेरे घर लड़की पैदा हुई है लड़की देवी का रूफ होती है दुर्गा लक्षमी बीबी मर्यम बीबी फात्मा उस्जारा इस सब लड़किया ही थी न अरिये कि भूल जाता कि तुझे जिसने जनम दिया तेरी मां वो भी का वुरत यां एक वाव दो आज इसलिए रोगा है कि व्रवा ने तेरे खर में लड़की पैदा की है कि मैं इसलिए लो रहाँ कि मेरे खर में लड़की पैदा क्यूं नहीं हुई रभी बेठे, केक काटो नहीं ममी, पापा दादा जी को और दादी मा को लेने गए पहले वो आजे, फिर मैं केक काटूंगा पापा आ गए पापा पापा, दादा जी और दादी मा नहीं आए बेठा, तुभारे दादा जी और दादी जी तीर क्यात्रा पर गए हुए थे और रास्ते में उनका एक्सिजिन्ट हो गया उसमें बेठा, वो दोनों मारे गए जो बोएगा वो ही पाएगा जो बोएगा वो ही पाएगा तेरा किया आगे आएगा सुख दुख है क्या भल कर मोका जैसी करनी वैसी भरनी जैसी करनी वैसी भरनी जैसी करनी वैसी भरनी जैसी करनी वैसी भरनी चाहन पूजे मूरत चाहन पूजे मूरत चाहन पूजे मूरत मात पिता के तन में सारे देव समाए तू इनका दिल खुश रखे तो पिश्वर खुश हो जाए भगवान तुझको मिल जाएगा तेरा की आगे आएगा दुख दुख है क्या भल कर मौका जैसी करनी वैसी भरनी जैसी करनी वैसी भरने जैसी करनी वैसी भरनी कि अच्छा था हम अंग्रेस के जमाने का खांडानी में चुपा होएंगा तो रेका रीना को तो झो चाकर चरस देखो नी गो पाकी जी की लोग मेरे साथ आउनी कौने यार कौने यार कौने यार अब योई अंदर वाली मुझे अपने लपेटे के अंदर लेनी की कोशिच मत करो समझी तुम जैसे समझ रही हूं ना मैं वैसा नहीं हूं क्या जमान आ गया है पहले लड़कियों को पैसा देकर बुलाना पड़ता था अलाज के लड़किया पैसे तबाव वाट था हैल इस गवाण शिट अरे रुक ना दोनों भाव बढ़ा रही है यह ब्रमचारे विकाओ नहीं है टिकाओ हुए देखिए मैम साब आप गलत एड्रेस पर पैसे का लेटर पोस्ट कर रही है और साथ में यह उमिद रखती है कि मैं आपके साथ वाट था हैल इस गवाण याज अब आपके जवान में मासुम लोगों के पीछे अब लीज देखिए मैं एक मजबूर लड़की हूँ यहां भी नहीं है टेर्स पर भी नहीं है सीदा चालो प्रूट हैंगी अरे मिम साब ओ यहां की मेटरन मिस बेला बाटली वाला बहुत सकत है जो लड़कियों को कैदी की तरह रखती है इसलिए मेरी आपसे बिंती है कि आप मुझे कुछ देर के लिए यहां से निकाल कर ले जाए मैं आपका यह ऐसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी तुम येस मैडम अरे घदरी तुमीदर बैठी है हम तुम को आखा हासल में दूनता था ओ क्या करूं मैडम इम्तिहन करीब आ गया है और हॉस्टेल में यही तो एक जगा है जहां शांती से पढ़ा जा सके लेकिन टुबड़ा हम पर घबड़ा दिया था हमारा तीन किलो कलेजे का पानी निकाल दिया था आइम सॉरी मैडम नो नो मैचाइड आइम सॉरी सिद डाउन सिद डाउन स्टादी मैडम सोच है तेरे को मालम नहीं मेरा मैडम मिस्टर दारुवाल आपके मिलना चाहते हैं काई को यहां उनकी कोई रिष्टदार रहती है उनका कहना है कि उनकी याददाश बहुत कमजोर है उन्हें नाम पता याद नहीं आज तो मेरा देनीज मनुष दिखता है एक तो वो डीकी मेरा कमरे में घुजकर पड़ता है और दूसरा आता है उसको उसको रिष्टदार का नाम ही चाहत ने रहता है शकल देखकर पैचान सकता है क्या टेंशन है किदर है वो कॉरीडोर में बुला उसको जी यहां पाई प्रिगेड रॉंग नंबर पाई बजने का आवाज किदर से आता है हमारा दिल धड़कता है नहीं पर तमें कॉन है हम इस होस्टल का इंचा अचा है मिस बातली वाला है कितना बड़ा बातली ओकागश को बातली तो यहां को ब्लो का टूटी है तो पहरा इसमिटिंगा daar लेज के लिए पेड़कता है ने अरे महाप्रे, अरे तु कैसा बाइडिये रे? तमारा कॉनसा रिष्टधार है इडर? ए तो मेरा दोत का मा का बहु का बेटी है, इडर ही सेटी है, अपने बोले मिल गया, मारा डोस का डिकरी मिल गया, मारा डोस का डिकरी अरे मैं तिरो को कितने टलास करता था, बार मेरे को रॉंग नबर चिपागे ना मालू? अंकेल! अंकेल! तारी ठबेट किछली खराब ठाएगी, पेला तारी जू भीजी खोटी, ना? ए मेरा डोस का डिकरी है, मैं इसको ले जाने के लिए आया हूँ, चैल डिकरी उसका जिंदीकी का आखरी सास खतम होने से पहले, वो इसको एक बार देखने के लिए बोलती है, यह तो मनने के पार उसकी आत्मा को पूर टफली खोगी, चैकला के लिए ले जाने दोने? ले जाने दोने, प्लीज! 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 चलिए मैडम कहा चलना है? ए मिस्टर! रवी! मेटरिन के सामने बड़ा शूफीजी खाती! आवने दिकरी! आवने दिकरी! बहुत चांस मार लिया! अब अगर मेरे साथ चलना चाहते हो, तो दस वीद दू रहना होगा, समझे? रही है हाथ हो ठीक है जैसे आपका है जैसा आपका है प्लेकरा मेटर्द इतरा वक हा के hepा proprio मगर है, कंबक्त हाथ 뭐야 यहाथ यह रहाइ हाथ तो रहा करा वव के दाना है आप मेरे आगे आगे चलिए और मैं अपना सब कुछ जुकाए है अपके पीछे पीछे चलता हूं चलिए चलो एक दो तीन चार पांच छे साथ नौत अरे थमीजाओ शुक्री थमीजाओ पहले मेरे जिगर के चुकले आनू दिल के बच्चे आनू आने दियो चलो बच्चे जब एक दो थीन चार पांच छे अरे तंबें बहागाया है यू स्वाइल अभी दिखाते हूं यह चीचित बांबू नहीं बांबू नहीं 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 अब जहां जहां मैं चलूंगी तो मेरे पीछे पीछे चलना समझे है चलू चलना तरीक्ष भाई साब गोला देना तो गंटे की प्यास बुझ गई में साब प्यास सिर्फ आपी को नहीं मुझे भी लगी अच्छा तुम्हें भी प्यास लगी है तो फिर खालो ना थैंकियो और सुनो साथ मेरे भी पैसे दे देना तॉरी अरे टुडली क्या डुरली तेरी तो निकल पड़ी बापू इशारा कजी है वो क्या चीज है दोस्त हमें किसने पुकारा इसे हिंदी में बाथ और अंग्रेजी में बाम्बू कहते हैं और अगर इसके सही इस्तमाल किया जाए तो ये बड़ी काम की चीज है हमसे टकराने वाले का एकी अन्जाम होता है जैसे हिंदी में मॉत और अंग्रेजी में ड़क केता है इन हातों की ताकत को तुम पैचानते नहीं हो लल्लू तुम इन हातों के मिसाल तो देना ही पाऊगे कर इस बांबू की मिसाल मैं दे ही देता हूँ याज तेरि नहीं कर दो कर दो कि कि अ अजय करिए कर दो रप मनद़ जाओ करद सकत्री देजिए कर दो कि आूइना चाल्वी है प्रॉब भाद कर दो राद कर दो कि ठनी है लाज़ लाजाओ लाज़ गहांगो एब पर कि अजया है कि अजया है चली मेम साम है कहा चलना है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है निकाह नीची कि ये सर जुकाए बैठे हो तुम्ही तो हो जो मेरा दिल चुराए बैठे हो हुआ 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 चड़ता हुआ तेरा कमसिंशवा तेरा अंगुरे तन जो छुआ है हुआ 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 मरने रोगी है हुआ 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 था हुआ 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 मिलना जरूरी तिन मातों दिलों का मिलने करते निकाले जिसमों ने जो पासले चलिये थे दिल ने वो फुत कर डॉले चांत तारों की क्या है जरूरत मुझे तेरे तन के पहुत है उचाले दिल छोगए तेरे तीखी नजर तीखी नजर कर गए क्या असर तन में अंगारा देखा हुआ है है रे आज मन है के है रे आज मन है के बैगा हुआ है है रे आज मन है के बैगा हुआ है हुआ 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 है सूरजी मुला कली तू खिल जा किरन के हार तझे ढूंगा बादल मुला कली तू खिल जा नई बार तझे ढूंगा हुआ ने कहा कुछ भी दूंगा नहीं मैं तो तेरा प्यार लूंगा कहना सुन भवरे था हसके खिल गई कली किती लालच की बाद ना कली पर चली प्यार देता नी खरने लगी है हर कली भवरे पे मरने लगी है महके हुए तेरे लब के खुटाब चड़ता हुआ तेरा कम सिंशाबाब तेरा अंगोरे तन चाचवा है हर आज पाने में मदरा हुआ है हर आज पाने में मदरा हुआ है रुख पाएगी क्या मुझको शर्मो हया दिल में दपता नहीं ऐसा तूपा उठा लड़की हद से खुचरने लगी है हर कली भवरे पे मरने लगी है हर कली भवरे पे मरने लगी है अरे बापे क्या हुआ वक्त का ऐसास है मोटी मेटर से चार घंटे की चुट्टी लेकर आय थे मुझे तो बहुत दर लगा है अरे डरो मैंने ऐसा प्लान मनाया है क्यों मोटी मेटर उन तुमें ढाटने के बजाए गले लगा लेगी क्या मतलब वेट एंड वाच अरे यह तुम्हारे चेरे पर जख्म कैसे हुआ अरे यह अरे डैड यह तो एक मामूली साज सख्म है एक रवी वर्मा नाम के लड़के से मुटबेड हो गई थी मैंने दिया उसका रखके और सजा दिया उसका मुझ और उसने मुझे एक मिनिट बेटे एक मिनिट यह रवी वर्मा कहीं बिल्डर विजय वर्मा का बेटा तो नहीं उसी का लेकिन डैड आपको उसके बाप का नाम कैसे मालूँ हाँ बेटे हमने तो आज से 20 साल पहले ही उसके बाप के साथ दुश्मनी का खाता खोल दिया था और आज तुमने उसके बेटे के साथ दुश्मनी का खाता खोल दिया हाँ डैड इस खाते की शुरुआत आपने की थी मगर इस दुश्मनी के खाते का बंद करूंगा मैं क्योंके मुझे हिसाब किताब करना बात अच्छी दरा से आता है मारा बाप मारी कयो केटला वक्त हाई गयो साथ बजगया वभी तक रादा को लेकर नहीं आया मैंडम के ऐसा तो नहीं वो पार्सी हैंसम बुड़ा रादा को लेकर के रफु चक्क्र हो गया हो मेरको कुछ डॉल में काला लगता है आप आप हाँ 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 तमे कांच है और यह क्या चीज है यह चीज नहीं है तमेरी स्टूड़न्ट है राधा राधा लेकिन पूरा आधा आधा है और इसको इतना पठी क्यों बांदा है इसका कपड़ा फटी गया क्या नहीं वह बना गुंड़ा बढ़माच लोगोटा ना उन लोग ने इसका ऐसा हालत कर दिया गुंड़ा लोग ने हाँ सबर कर दिग्री सबर कर लेकिन वह इट बुझा किदर है जो इसको लेकि गया था एजरा मोड़ू हमारी ने बाद कर तुमरे बाप को गुंड़ा वोल्टी है तर्मारा बाप और नीटो क्या यह मेरे बाप का डोस का दिखरी है मेरे बाप मिश्टर डारु वाला मैं उसका कि समाना इसको इडर सलामाट पहुचा डालो तो मैं इसको इडर लेकिया गया तुमारा बाप का नियूट सुनकर मेरे दिल धगडग करता है बाइदो वे ओ गुंड़ा लोग देखना में कैसा था तग्रे तग्रे चावरी चाटी आचला मोटा मोटा डण एक्दम पैलवा यस वो गुंड़ा लोह अभी किदर होईंगा इडरी टो है इडर किदर है कैमेरे सामने टो है बूछ वाला अरे तुम आरे सू नुपाइन कामिनेशन चे ज़े तारा बाप दारुवाला यस मूं बातली वाला ऑनी तु बूछ वाला ये तांजे मिल जाए से बातली दारु जाने बूझ के साथ है याद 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 आज यादी तो मारा पाशन पढ़े गई जाय आज जी जी सर्दी जुकाम से परेशान हूँ बहु अरे बहु एकप चाय तो देदो सुबह से कप चाय मांग रहा हूँ लानत है बहु बेटे पर पिता जी आपकी आणाद पिता जी आपकी मेडिकल रिपोर्ट मेडिकल रिपोर्ट अरे मुझे क्या हुआ है यह आपकी एकसर रिपोर्ट है पिता जी डॉक्टरों का कहना है कि आपको बहुत खातरनाग बिमारी है या अस्ता जाने से पहले अस्ताल जाने से पहले लोगडिक फ़सिल से आजाने दो सबस्क्राइब यह नहीं आने वाली वाली मगर क्यों अगर अगर अब राधा का इतजार करने लगेंगे तो हर जुम्ले में मरने कर सक्राइब कर रहा है एक मिसाल दी है दूसरी मिसाल ही दे सकता क्या है मैं इनके लिए हॉस्पिटल में खडिया बुखकर क्या हूँ माफ कीजिए पिता जी अब उठिए अरे यह सुन करके तो मेरे हाथ पॉर थंडे हो रहे हैं आपके तो हाथ पॉर थंडे हो रहे हैं ऐसी ख़बर सुनके लोग मर खाए आपे तूने तूने भी मेरी मौत का दिकर किया आपको अस्पताल में चाबियो की क्या जूरत है आपकी जगह मैं समाने अरे पापे अरे पापे अरे चलो मुझे अस्पताल ही ले जा रहे हो ना मेरे भाई डॉक्टर धातूरा राम को जरूर खबर कर देगे कर देगे कर देगे कर देगे चलो वाह है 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 पच्चास में अरे यार मगल लाम जी एक बात बताओ जी डिस्पैंसरी तस बज़े शुरू होती है और तुम सुभाई नौ बज़े से लेके दस बज़े तक सफाई करने की बज़ा मक्षिय क्यों मारते हों यह मेरा पार्ट टाइम बिजनस है बिजनस जी मक्षियों से क्या बिजनस हो सकता है अरे सर पांच पैसे की एक मक्षि बिखती है यह देखे दस रुपए का माल इकठा हो गया है मैं केक खाने वाला मक्षिय है पाद ला रहा है यह सामने बेकरी वाला यह जो केक आप खा रहे हैं यह उसी मेकरी का है अचा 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 आ करें मेरा नाम जोकुमल मकमल प्यारेलाल है अचा अचा यापका अकेले का नाम है कि पूरे खांदान का मेरे अकेले का नाम है मैंने तुम्हेरा बड़ा नाम सुना है इस शहर में कि तुम बे इलाज का ऐसा इलाज करते हो कि वो ला इलाज हो जाता है इसलिए मैंने सोचा कि तुम मेरा इलाज कर दो हसने की बीमारी है क्या मुझे हसने की बीमारी नहीं है मुझे सच बोलने की बीमारी यह तो नहीं है अभी पिछले हपते डॉक्टर साब में एक लड़की के साथ तो घर गया तो मेरी बीवी ने मुझसे पूचा कहां से आ रहे हो तो मैंने सच-सच बता दिया कि मैं एक लड़की के साथ तो मेरी बीवी ने मेरी अब पिछले एक हफ्ते से मेरी पीछे डाइवोस के पेपर लेकर गुम रही है मैं उसे घुमा रहा हूँ मैंने आफिस के एकाउंट में गफला किया मेरे बाप ने पूछा कि लाक रुपिया कहा गया तो मैंने सच सच बता दिया कि जूए में और लड़की के पिछे खर्च हो गया तो वहां भी जूते पड़े हैं आप चहते क्या है मैं क्या करूँ हां तो डॉक्टर साब आप मुझे कोई ऐसी दवा दीजिए कि मैं सच बोलना छोड़ दूँ मगलाल इधर आओ तुब कहां गया थे जी वो डिलीवरी देने मक्षियों की ओफ कल से मैं इडली साबर खाऊंगा केक नहीं हाँ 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 सॉरी वो पिसली बार एक पेशेंट आया था मेहता हाँ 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 वो जो एक कसम के साद सब जूट बोलते जूट बोलते मर गया मर पिसली से जूट बोलने के कीले निकाले थे हाँ वह फ्रीज में पढ़े अकड़ रहे हैं उन कीलों को एक इंजेक्शन में भर लेया इनको लगाना है इकखे अजी देखिए की रलाल जी प्यार याले हैं हैं जोंकुमल मकमल प्यारे व् ally थीजिमिया और रुब भूलेिट लाइए लीजे सर छूट के कीड़े यह बाट वह दोसो रुपया याद है ना याद है डॉक्टर सब आप इंगिक्शन तो लगाईए तो खूला हूं जा करो यह खूला है कि पाल कि पूरी पी गया पूरी याद निकाल लिए कहें के दो सो रुपय जो ते हुए थे निकालो निकालो अरे तुम दोनों का दिमाँ खराब हो गया क्या लिएने से पहले दो रुपया तै हुआ था मतलब दो सो पैसा 200 रुपया नहीं अरे वाह यह जूट का इंजक्शन लगते निज्वार आपकॵए विट निकालो लोग कर दोंगा है दो पुलिस को बुलवा कर दोनों को चीरिंगेस में अंदर करवा दूंगा कि जूटे मकार कही के मंगता है तो दो रुपया ले लो आरे हम भैकारी है क्या तो और क्या है इसके हशी का गायब होगी इस अले की लगता है आपने जूटका इसको बाव बडूस देती है हाहाँ हाहाँ है एच टेलिफोन चर्ड में आठ रुपे आपड़ा और दो रुपे देकर चलागा हो राधा बोलो आपके पिक्निक पर पंचगी नहीं जा रहा है घर का फोन नहीं लग रहा है प्लीस डैडी को बता दूगा यू इन्जॉइव यरसेल्फ ओके बाए प्रिवा क्रिकेट का है मजा आचा आख खेलेगी म कुई एस मौसम में सनम क्रिकेट का है मजा आचा क्रिंगी में क्रिंपा आख खेलेगी में क्रिंगा खेलेगी मौसम OUR decentralized क्रिंगा ख Alpha tenर丘 क्रिंगा खेलेगी में क्रिंगा खेल श्योग्छा preventing व्क्रिंगा तुजडा खिंगा खेलेगे ऐसी बैटिंग करूंगा सेकडो रन पनावंगा ऐसी पोलिंग करूंगा सारी दिक्टेम उड़ावंगा तुम इसमें चीतिंग करते हो गलत बालिंग करते हो नहीं सुने जाना मैं ये गेम नहीं खेलूंगी तुम्हारे साथ और आजा खेले गेम कोई और आजा खेले गेम कोई पिति मौसम में सरम हापकी का है मता आजा खेले गेम ये ही पिति में सकते हैं पित खेले गेम करते हैं ऐसा कैरी करूंगा, सिधेटी पे रुखोंगा, क्या समझी? जब भी तीसे हिद करूंगा, सिधे गोल ही बनाऊंगा तुमिसमें पाउल करेते हो, सुब बोलेचे दिगरी, और साइद रहते हो, ए माता खरापना की तो माता, मुझे नहीं खेल नहीं खेल, ये भी कोई गेम है? करूंगा अरे आजा खेले गिन कोई अरे आजा खेले गिन कोई इसे मौसम में सरम है प्यार का मसा आजा आजा खेले गिन कोई इसमें सब हार ते आए इसमें जीता न कोई यहां सब लाग अणारी जो भी है दू के खिलारी I love you, I love you, I love you आजा खेले गिन कोई हर मोसम में सरम है प्यार का मसा आजा खेले गिन कोई सब्सक्राइब सब्सक्राइब अज़े बीट कोई सब्सक्रामा लाब हो गया रभी का रज़ेर पिकनिक पर गया है यह लेकिन लेकिन बाट क्या है और सब्सक्राइब मुझे लगए थोड़ा चक्रा आज़ा बीए में फरस्त क्लाइब डिस्तिंक्शन में पास हुआ है अरे देख, हमारे बेटे का अख़बार फोटो भी आया, यह देख, यह देख रभी टॉप दिन पीए अरे गंडे रंबी ट्रेन आ वही है अरे पीला बेख एकबाल, एक पीला बेख रेगे अंदर बबू समान उठाँ अरे चावा कुली तूम दादा जी आप कौन, कौन दादा जी? आपका नाम, शी गंगराम जी है ना? नहीं, नहीं मेरा नाम, मेरा नाम रामलाल है, रामलाल नहीं, आप जूट बोल रहे हैं, आप मुझे कुछ चुपा रहे हैं नहीं पीटा, मैं पिछले 20 साल से इसी प्लेटफार्म पर कुली का काम कर रहा हूं शाद तुमें धोका हुआ है, कभी-कभी आखें जो देखती हैं मन जो सोचता है ना, वह होता नहीं है लेकिन, यह मैं समन उठाँ, समन उठाँ जी नहीं, हमनों बहुत सारी लड़के अपने समन खुद उछा लेंगे रवे, यह यह पीला बैग नहीं मेंगा अब्दुल, समन उठाँ लक्षमी, अरे कहा हो तुम, ऐसी खबर लाओं के सुनकर पागल हो जाओगी क्या बात है लक्षमी, आज वैसे लगता जिस भवान कुछ जाता ही महरबान है दिल की उजड़ी वी जहीन पुर उसने आज खुश्यों के वरशा कर दी ऐसे कुन से खुशकबरी है आज, आज अपने अपने रवी मिला था क्या, रवी, हमारा रवी ए भगवान, तुम ने उसे देखा? इतने, इतने करीब से देखा मैंने उसको कैसा लगता है वो लाकों में एक नजर नहीं ठीकती थी उसके उपर और दिमाग को इतना तेज मुझे देखते ही पहिचान गया और कहने लगा दादाजी आप में उसके दोस्तों के सामने उसका अपमान नहीं करना चाहता था कि वह एक मामुली कुली कप होता है मैंने उससे जूट कर दिया कि मैं उसका दादा नहीं हूँ मैं राम लाल हूँ यह लक्षमी पगली रोती के हुए आज तो बहुत खुशी का दिन्ने आज तेरा पोता पूरी उनिएस्टी में फर्स्त हाया है यह देख यह देख उसकी तस्वीर चपिए देख रभी आवारा रभी तेरा इसे पक्रिये? तुम का जारी? पक्रिये तसे ही यह क्या है? बच्पन में हर कामियाबी पर मैं रभी को अपने हाथों से तिलक किया कर दी थी आज वो ने सही कम से कम भगवान ने उसकी तस्वीर तो बेच दी जरा इसे पक्ड़ो मैं इसे तिलक करना चाहती हूँ क्यों क्यों करें जरा पसे अ.. क्यों.. घ्रादी कु्ष्ध्ण पंच पंच जबार जोट धाज जोट जब कि आप आप लोग पर एपक जुट कि इसना बड़ा जूट बोला कि मेरे दादा दादी मर गड़ और आप लोग, आप लोग इस सालत में, वो लोग यार ये तो बता दे, तु है कौन? मैं? मैं श्रीप फूलचन जी का तीसरा बेटा हूँ तीसरा बेटा? अमें छोटे, मैं या हूँ छोटे, अमें पिता जीने दो शाधियां की थी क्या? लक्ता पिता जी जवानी में बड़े चारू टाइप की आद मी रहा हूँ देख दो नमूला कैसे मार रहा हूँ कमीनो, अपने पिता जी को गार पिता जी को अज़ने तुमें मार मार कर बता बना दूँगा पिता जी को क्या क्या खिलाते पिलाते रहें जो उनकी तबियत खराब हो गई अरे मेरे बाप के तीसरे बेटे, हम तुम्हारे बाप को काजू, किसमिस, बदा, हलुआ, पूरी, कचारी, समोसे, सब खिलाते थे, क्या मैं चटे किदर है से, मुसंबी, नारंगी, पपिता, उपने के रहे खिलाते थे अलग तुम लग सब छूत बोलते हो अंकेर येस, सच बोलने का इंजेक्शन तयार है, बेटा, हाथी की पूच से निकाला है तुम भी तीसरे बेटे के साथ में लगा है, तुम्हारों को करेक्टर है करेक्टर होता है, तो पिर तयार हो जाओ, तुमने अपने पिताजी को क्या-क्या खिलाया थे बोलो करेक्टर हो, पिताजी मैं बताती हूँ, बोलो, ये दोनों पिताजी को सूखी रोटी खिलाते थे, तभी ये सूख गया सूखी रोटी की तरह हाँ, आज अगर पिताजी बिमार है, तो इन दोनों के कारण है पिताजी, ये लिजिए हंटर, लगाए इनको सूखे वो भाई साफ, इनको नाशते में दो हंटर, इनको लंच में चार हंटर और डिनर में आज हंटर मारीए और जिस दिन हंटर मारिए गांज उस पानी मत दीजिए और जिस दिन पानी दीजिए गांज अब इनका नाश्ता हो गया आप इनको यह भी बता दें इन बंधकों को कि आप कौन है जारा पता लो को ने लाइए हाँ देखो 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 अब अब कर रहा है यह कर रहा है बाबुजी बाजार से खरीद के लाएवे फुलों से यादों की महिक नहीं आती और फिर ऐसे महाल लोगों की तसिरों पर तो वो हार चड़ा जाते हैं जिन पर भावना है फूलों की तरह लटकती हो जिसमें श्रद्धा प्यार महबत की महक आ रही हूँ इसलिए आज से इस घर में फूलों और अगरबत्ती की पूजा बंथ यह क्या बोल रहा है इसके व अगर तो अगर ने बादा जाए तो तो अपने माबाब को बता दे कि तेरे दादा दादी मरे नहीं जिन्दा है और तेरी उनसे मुलाकाइद भी हो चुकी है तुमारा मतलब है कि मैं उन्हें बता दू के जो जूट उन्हें मेरे वजपन मुझे कहा था उसका मुझे प्ता चल गया है कि मेरे दादा दादी मरे नहीं जिन्दा है यह करने से उन्हें शर्मिंगी तो मैसुस होगी मगर मेरा मकसद पूरा नहीं होगा तो फिर? जिस तरह यह राज उन्होंने बर्सों तक मुझसे छुपाय रखा मैं भी उन्हें यह राज इतनी आसानी से नहीं बताऊँगा आप पुछन दाओ हाँ वे यह यह मिठाई किसलिए इसमर फिर बेटा हुआ है क्या ओहो लानद भेजो बेटों पर मेरा बस चले ना तो मैं उन्हें जादू टोनों से गाइब करवा दू तो तो यह मिठाई किस खुशी में तुम्हारे एसानों के खुशी में मेरा एसान हाँ तुम्हारे एसान तुम्हारे याद है जब मेरी बेकी पैदा हुई थी मैं कितना रोया था कितना तर्पा था और तुमने कहा था कि बेटी देवी होती है तकदीर वालों के घर पैदा होती है मेरे भाई मेरे भाई मेरे भाई सब्सक्राइब करने लगे पहले लड़की जास से नफरत करते थे बेटों से नफरत करने लगे नहीं पुल्चन यह तो सब तक्दीर का खेल है एक बाद जानते हूं इस दुनिया में इंसान का सबसे बड़ा दोस्त कौन है दुख इस दुख को इंसान से इतनी महबबत होती कि हर गड़ी इंसान के सीने से चिम्टव रहना चाहता है ये वही दुख है जो कभी रोटी का दुख बन कराता है कभी नौकरी का दुख बन कराता है कभी बीवी का दुख बन कराता है तो कभी आलाद का दुख बन कराता है एक अकेला दुख है जो चेरे बदल बदल कर इनसान के सीनी से चिम्टा हुआ रहना चाहता है अगर इनसान इतना बेवकूफ है कि उस वफादार दोस को ठुकरा कर बेवफा सुक की तलाश में बठकता रहता है एरे सुक तो बेवफा तवाइफ की तरह है जान जिसके पास कल उसके पास अगर इनसान दुख से दोस्ती कल ले तो फिर जिंदगी में कभी उसको सुकी नहीं रहेगी तो बहुत खोब बहुत कोब गंगरम तुमने जिनदगी के सारे अंधेने दूर कर दिये आई डाड आप आफिस ही जा रहे है ना नहीं बेटे आज खंडला में जमीन का आक्षन है और बेटे, वो जमीन जमीन नहीं, हीरा है हीरा शहर के हर बिल्डर के उस हीरे पर नदर है खास कर विजय वर्मा की विजय वर्मा डेट, आप वहां नहीं जाएंगे वहां आपका बेटा जाएगा आपके दुश्मन विजे वर्मा के मैं दर्शन भी कर लूँगा और जमीन लाकर आपके कदमों में डाल दूँगा इससे आपकी जीत भी होगी और आपका दुश्मन शर्म के मारे डूब के मर जाएगा अब बारी है प्लॉट नंबर बारा की जिस पर आप सब की नदर लगी है सरकार ने इसकी किमत एक करोड रुपया रखी है अब आप इससे बढ़ गर बोली लगाईए एक करोड बीस लाग एक करोड चालिस लाग एक करोड पजास लाग दो करोड दो करोड एक दो करोड दो दो ताय करोड बहुत खुब विजे साहब आज के दौर में ऐसी जमीन के असली कदरदान विजे साहब ही है यह यह विजे वर्मा तो इनकी बोली धाई करोड रुपए धाई करोड एक धाई करोड दो चार करोड लू तुम यह चाट कर रहे हूं बागल हो क्या चार करोड एक चार करोड दो चार करोड थी बेटे तुमने इस धंदे में निया कदम रखा है और कदम डालते हैं अगर तुम यह सोच रहे हो कि इस प्लॉट को खरीदने के बाद तुम्हें बहुत बड़ा फाइदा हुआ है तो बिल्कुल गलत है अगर तुम इस प्लॉट पे बहुत बड़ी बिल्डिंग बना कर उसे ज्यादा से ज्यादा दाम में भी बेचोगे तो भी तुम्हारा कम से कम नी तो पचास लाख रुबे कर नुकसान होगा हसो मत आज से तुम्हारे रोने के दिन शुरू हो गए है आज पहला दिन है प्रैक्टिस कर लो विजय वर्मा यह तो वक्त ही बताएगा कि कौन हसता है और कौन रोता है तुझे तो मैं पहुत रोलाओंगा विजय वर्मा हालो हां मैं आपका सेकेटी एसदी सुमंदूशी बोल रहा हूं आप विजय बोल रहे हैं न मिस्टर विजय बोलो बत्तमीज मिस्टर विजय आपकी चीशपोगली वाली जमीन का प्राबलम हो गया है मुझे ना सुनने के आदत नहीं है जमीन चाहिए तो चाहिए अधियाव को गौफे जसवाल पूँश है इनसान कोस्ती जरूरतों के लिए अधिन मीन की जरूरत होती है भगवान को जितनी जमीन बनानी थी बना चुके और अब जितनी जादा से जादा जमीन मुझे मिल सके ह है उतने समझ गए से मेरे नामें किस ने बेजी है वे इस वावचि ये pist geschafft पता है यतीम मंजिल अनाद गल्ली लावारिस पूरा डिस्टिक यतीम पूरा कमाल है यह जगह का नम मैंने पहले कभी नी सुना लगता किसीने मजाग किया है तब इस धरा इसे खोलो तो तो यह देख रहे अरे यह तो किसी के घर की तस्वीर है यह देखी ना बबुजी गंगा लश्मी निवास नाम सुना हूँ लगता है मम्मी मेरे दादा जी का नाम क्या था मैं बताता हूँ तेरे दादा जी का नाम था गंगा राम नहीं बाबुजी मेरे दादा जी का नाम गंगा राम नहीं था बत्तमीज तु मेरे बाप का नाम मुझसर जादा जानता है नाराज मत हो यह बाबुजी मेरे दादा जी का नाम था शीरी गंगा राम जिस तरह आपके नाम के साथ अगर मिस्टर ना लगे तो आपके नाम का अपमान होता है न उसी तरह मेरे दादा जी के नाम के साथ अगर शीरी ना लगे तो उनके नाम का भी अपमान होता है समझे बाबुजी जै हो मारा जै हो मारा जै हो वी जै बाबु कर दो जैघो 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 आये पंड़जी आप को देखर याद आता है भाबुशी का श्राद है अदय कल से शुरू हो गया है मगर धन्य है अप धन पर दोज़ाइब नहीं पंड़जी जिन माता पिता ने हमें जनम दिया उनके श्राद की रसम पूरा करना हवारक करतव्य है इस साल भी जुरूर मनाइंगे सपना इन्हें 2000 पैदे दो अरे वीजय बाबू इस साल का बजट नहीं देखा आपने हर चीज की महगाई बढ़ गई है बिल्कुल सही का आपने वाकई आज कल के यूग में हाई चीज के दाम बढ़ गए मगर आदमी की नजल में इंसानित के दाम घट गए है क्यों बाबूजी हाँ हाँ सपना पंड़ अरे यह त्याहर तो साल में सिर्फ एक ही बार आता है अच्छा तो यह श्राद एक त्योहार होता है हाँ वाँ फिर तो आपकी बार यह त्योहार हम बड़ी ही धुमदाम से मनाएंगे शाद दिन आया है अरित को गुल आओ दिन दान परवाओ हल्वा पूरी खाओ उससे साद मनाओ शाद दिन आया है शाद दिन आया है शाद दिन आया है शाद दिन आया है आज के बच्चे भी क्या खूब प्यार देते हैं अपने माबाप को जीते जी मार देते हैं अपने माबाप को जीते जी मार देते हैं अपने मार देते हैं पैसा घरबार है पैसा घरबार है परिवार है पैसा इनका दोस्त महभूब रिष्टदार है पैसा इनका पैसा ही गीता है और पैसा ही पुरान इनका पैसा ही मंदिर मस्जिद पैसा ही इमान इनका अर एक रिष्टे को पैसे ते भार देते हैं भी देको पैसा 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 पैसे के वासिते, पैसे के वासिते पैसे के वासिते, मान बेच डालेंगे पैसे के वास्ते मान बेच डालेंगे क्या है माँ बाप ये भगवान बेच डालेंगे क्या है माँ बाप ये भगवान बेच डालेंगे अपने घरवालों के दामन ने दाग दिखिता है अमीर हाए जो ससुराल से पैशता है भैजे को पैजा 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 अपने घरवालों के दामन में दाग दिखिता है अमीर आए जो ससुराल से परिष्टा है घर में माबाप को रखते है ताखिल कैसे जिन संफा के रखते हो कोई ना खर देजे दूद के खर्ज का ऐसा उतार देते हैं आज के बच्चे भी क्या भूब च्यार देते हैं अपने मात आपको जीजी दी मार देते हैं आपने मात आपको जीजी मार देते हैं कमलाबाटिवाइच, चलो ईट लॉझ डो दो तरूरर देल बाटली वाला चलो यह जिस जोक्टर आप ऐसे बेखने आप बैखनेिमे चलिए लेक्ट आप आप जाए तबाप रहे हो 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 बंदा नीचे सुनना पड़े गहां मारता मारता यह तो आपका आखरी मैना चल रहा है और आपके मटक के आ रही है जैसे कुवारी है सुआख करें जी डॉक्टर नामे पेट से है और नामे और अरत है है तो फिर यह क्या है हूँ तो चोक्री वills कुवारी ओठीकिति व्यवीतों और अभरता आप अब, लॉक्ली को और अधिनल था अहुंआ है मंगरूआ किका क्ष्व यह थों तक्रीअ क 복ायर का ऐपके आःए तो मारा दिलनी गंटी वागवा लागे चे है, जोड जोड ती क्या बचती है? गंटी घंटी, घंटी, तमद गया क्या करू, डॉक्तर, नाडी चुला अच्या ये नाडी ना, ये नाडी नाडी, नाडी, चोक्री हुना एक दिन, मारा जिंदेगी में एक बुड़ा आया था उसको देखकर भी मारी दिलनी गंटी वागवा लागी थी बुढ़े को देखकर भी दिल की गंटी वागवा लागी? मुझे देखके तुम्हारे दिल की गंटी वागवा नहीं लागी दॉक्टर पेशन्ट के बीच बोला तो तुम्हारी भी वागवा कर दूँगा फिर दॉक्टर मारा जिंदगी में जवान आदमी आया था फिर फिर उसको देखके भी मारी दिलनी गंदी वागवा लागी थे लेकिन वो दोनो मरको मेर पर बिलकुल दया नहीं आया वो डोनो मेर को छोड़ के चला गया चोड़ के चोड़ के चोड़ के चोड़ के चोड़ के तुम्हे काम करो डॉक्टर क्या क्या काम तुम मेरा नश्बंदी कर दो तुम मेरा दिल का गंदी कर देगा तुम मेरा सारा अर्मान कर जाएगा फिर किसी भी आदमी को देखकर मारा दिलनी गंटी ना वागे नाए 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 तुम कैसी निराशाबादी बाते करती हो अभी तुम जवान हो, खुबसूरत हो, नाजुको, शुट सिक्ष्टीन हो इतनी जल्दी घंटी मत कटवाओ सुनो, एक काम करो, मैं तुमको एक दवा देता हूँ जिस मर्द को भी खिलाओगी उसकी घंटी अपने आप वागवाई आगे तुमारा कामा आफाथ हो जाए रेली रेली क्या, मैंने कितनों के घंटी वागवाई है यू सी माइ मिक्स्चर अव हाँ मुझे तेखके अप घंटी बजेए नहीं जंग लग गया तो मिक्स बगशन इसको भी देखके, मारी डिली घंटी वागवा लागे थे डोक्तिर भी हैंसम थे दवाई तो ये बना रहा है हाँ, क्यों नामे ये दवाई इसी को पिलादू? ये रहा शर्तिया मर्ग की घंटी बजाने वाला मिक्कर्ण 21 साल का फॉर्मूला, जिस जिस मर्ग ने इसको पिया, उसकी बजे और ये क्या कर रहियो, क्या कर रहियो ही क्यारा सब्सक्रार कृषिए बजार ये ये रुझा जिस बजच्चा डर्टो मेरश मेरे प्न सब्सक्राशब है लिए ये प्रके आएज चाह गोड़रे मेरे लिए जैना इस बता सब्सक्राश्यूला कैला बजाल कितूल दधो द्धोला मेरे बुल-बुल बेला, मैं क्यो रहा तुझ भी ना केला बेला, चल बेला, चल, तु मुझे ले चल, मैं बेला मैं दीवाना जोक्तर साथ, बबाशना, जोक्तर साथ, ये शादी नहीं, खुदकुशी है आपाद या आची, क्या हो गया तुम्हे अंधेरे में बैठे हो, शराब पे शराब पीए जा रहे हो, कोई परिशानी है हाँ सपना, मैं बहुत परिशान हूँ मैं अपनी जिन्दीगी में हर जंग जीता हूँ कहीं ऐसा तो नहीं, अपने बेटे से हार जाओ बहुत, बहुत बदल गया है अपनी मर्जी से आता है, मर्जी से जाता है, बात करता है तो शब्द कम कांटे ज्यादा होते हैं कारण पूछो तो मुस्कुरा कर टाल देता है, मुझे तो उसकी मुस्कुराट से भी खौफ लगने लगा है कई ऐसा तो नहीं कि रंजीत हम बाप बेटे के बीच में नफरत की दिवार खड़ी कर रहा हूँ पता नहीं पोछती तो मैं भी हूँ लेकिन ठीक से जवाब मुझे भी नहीं देता हम एक बार जाकर रादा से मिल लेते हैं रवी रादा को बहुत प्यार करता है उसने अपने दिल की बात रादा को तो बताई होगी और अगर उसके दिल में हमारे खिलाफ रंजीत ने घलत फहमी पैदा कर दी है तो वो उसे दूर करेगी रवी हमारी बात का तो विश्वास करेगा नहीं इसलिए एक बार हमारा रादा से मिलना बहुत जरूरी है क्या सोच रही है मैं ये सोच रही हूँ कि श्राद वाली दिन तुम्हारे माबाब के साथ जो सुलूक किया था वो ठीक नहीं था ये तुम इसलिए कह रही हो क्योंकि तुम पूरी तरह हकीकत से वाकित नहीं बीस साल पहले मेरे दादा दादी ने अपनी आलाद के हाथ जो जुम सहे है उनकी हकिकत जनो चाहती है हाव मेरे साथ ये डायरी मेरे बुरे दादा दादी के दुखों की दास्तान है और मेरे बाबुजी के उन जुमों की किताब है जो पिछले बीस साल से वो करते आ रहे हैं और बीस साल से लोग सहते आ रहे हैं इससे पढ़ो इसे पढ़ने के बाद तुम्हेरे जहन पर पड़े शक के परदे हट जाएंगे और उन परदों के पीछे तुमें सचाही रोती हुई नजर आएगी पढ़ो इसे नहीं, रभी, हालाद देखने के बाद ये डारी पढ़ने की कोई जुरूरत दे रभी? हाँ? जी, दादा जी ये कौन है? ये, ये, वो, ये, वो मेरी नानी है, नहीं, वो, कौन हो तुम? नाम मेरी नाम यादा आगिया, इसका नाम रादा है और ये गोबी फूल अपना फूलचन जी की बटी पाँचो पाँचोने के लिए के रहा बीटी जोर से बुला करना, बास पेटी बस परिये बस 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 पर बीटी ये पकड़ा बीटी, तेरा बाप और में बहुत जमाने की दोस्त है एक बात बोलता हूँ, बुरा मत माना जी दिन तू पएदा हुए थी ना तो तेरा बाप धाड़े मार-मार के रूरा था ऐसे लो रहा था है, तारे शहर में भौचा ला गए, इतने मोटे-मोटे आंसो गिरा रहा था वो लेकिना भगवान का शुकर आदा करता है कि भगवान उसको इस बेटी की जगा बेटा नहीं दे दिया बेटाईया बाटता फिरता है वो पीटे, एक खास बात बुलूँ, क्या है उद्धा देख, यह जो रवी है न, यह अपने दादा की तरह थोड़ा संकी है, ज़रा ख्याल रखना है इसका दादी अच्छी बस पर कीजे न, क्यों, क्या बच्चों से ऐसे बाते करते हैं, यह क्या बाती, तो मेरे घर जब पहली बाराई थे तो मेरे पेदा ने तुमसे नहीं कहा था यह गंगाराम थोड़ा संकी है, इसका जरा ख्याल रखना, कहा था यह नहीं, हाँ, मगर उस रो क्या जराई सलाँ, सलाँ, सलाँ Ay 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 arka selam, derse merina Ay ay arka selam, derse merina Ay ay arka selam, derse merina आया, आया, कसला हो, जार से मेरे दो आया, आया, कसला हो, जार से मेरे दो आया, कसला हो, जार से मेरे दो आया, कसला हो, आया, कसला हो, जार से मेरे, आया, कसला हो, जार से मेरे दो आया, कसला हो, जार से मेरे दो आया, आया, कसला हो, जार से मेरे दो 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 आखों में रहने लगी तू, सांसों में बसने लगी तू आया, कसला हो, जार से मेरे दो आया, कसला हो, जार से मेरे दो आया, कसला हो, जार से मेरे दो कुले, सामान उठालो, साब तुमीजियर अभी, कई तुम पागल तो नहीं हो गया हो जी नहीं मैं बिल्कुल होश नहीं तो दुनिया को तवाशा दिखाना चाहते हो कि एक करोणपती बाप का बेटा कुली का काम कर रहा है शरम आने चाहिए तुम्हें जै आ, मुझे शरमाने चाहिए, क्योंकि मैं करोणपती बाफ का बेटा होकर कुली का काम करना हुआ। बज junior अगर एक करोणपती आधनी का बाप कुली का काम कर सकता है तो फिर बेटे को लिए का मुझे काश्म करने में कैसे शरम ? क्या बक्वास कर रहा है तुम बक्वास मैं तो हकीकत बयान कर रहा हूं क्या मतलब मतलब ही जाना चाहते है तो वहां देखिए पिताजी जी आपके पिता और मेरे दादा जीता बाबुजी बरसों से जो आपने जूट का परदा डाल रखा था आज वो खुल गया और हकीकत सामने आ गई वाकई ये बहुत ही शरम की बात है कि करोड़ पती आदमे का बाप एक मामुली से छोपड़े में रहता है और कुली गिरी करके अपना पेट भरता है हाज आपको पता चल गया होगा कि मेरे बदलेवे रवये की वज़ा क्या है कि अज़ा वही दर्वादा खुला है कि अज़ा कि अज़ा कि अज़ा कि अज़ा कि कि अज़ा कि तुम्हें को कैसे भूल सकता है इंस्तान अपने आपको भूल सकता बगर तुम जेसी अवलात को कभी निमें भूल सकता आयं कि अब आपको अपने घन화या हूँ भी यहाी बार टुम्हेर पस कुछ भी नहीं है ह опас अज़ा मैं किराय का है इसे मुझे से छुपा कर तुम बेज भी नहीं सकोगे लगता है आप अपनी पुरानी बातों का बदला अब तक मुझे से ले रहे है नहीं जी, मैं क्या मेरी अगाद क्या मैं किसी से क्या बदला लूँगा ये बुड़ा गरीब कुली शैर के इतने बड़े से से क्या बतला लेगा यही तो मैं चाहता हूँ कि आप कुली ना रहे हैं तो क्या करूँ, बेकारी बन जाओं देखे, हम तो सिर्फ इतना कहने आए हैं कि आप पुरानी बातों को बूल जाए और हमारे साथ घर चलिए क्यों घर के नोकर काम छोड़का चले गए हैं क्या जो हम लोगों को लेने आई हूँ पिताजे आप पे क्या कर रहा है मिस्टर विजय कुमार आप बिना मतलब के भगवान के घर नहीं जाते तो हम फेंकेवे कुड़ों को अपने घर क्यों ले जाने लगे जूट मत बोलो मैं तुमारी रग रग से वाकिफ हूँ साफ बताओ के तुम्हेरा मकसद क्या है तो साफ साफ सुनिए कि मेरा मकसद क्या है रभी को आप लोगों के बारे में पता चल चुका है कि हम लोग मरे नहीं जिन्दा है और वो हम से दूर हो चुका है यह तो एक दिन होना ही था इस दुनिया में इंसान को अपने कर्मों का हिसाब यहीं पूरा करके जाना पड़ता है जो अलाद अपने माबाप का दिल दुखाती है जब वो माबाप की पद्वी समालती है तो उनकी अलाद उनका दिल दुखाती है भाई मेरे काटे वोए हैं तो फूल कहां से पाऊगे मैं यहाँ इस वक्त आप से जिन्दगी का सबक सिखने ने आया हूँ मैं आप से बलके यह कहने आया हूँ या तो आप घर चलिए या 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 फिर यह रखकर कोई धंका घर खरीद कर अच्छी जिन्दगी गुजारने के कोशिश कीजिए खुद का घर तूटने लगा तो रिश्वत मुझा घर दिलाने चले आई मिजय तुम्हारे सारी जिन्दगी गुजर गई तुम अब तक रिश्वत और बेमानी के दल्दल से बाहर नहीं आए और रिश्वत भी दिने आये किसको इस गंगाराम को जिसको जवानी में कभी पैसे के तमाना नहीं थी उस बड़ाबे में क्या करेगा जिसका सारी जिन्दगी एक ही उसूल रहा है कि इन्सान के बाद सर्फ इतना पैसा हो कि वो दो वक्त की रोटी इज़त के साथ कमा कर खा सके जहां पैसा रोटी की हथ से बढ़ गया वहीं इन्सान बेमानी के दल्दल में गड़ गया पर यह गंगाराम मौत के दल्दल में गड़ जाएगा मगर बेमानी के दल्दल में कभी नी गड़ेगा इसलिए आइंदा कभी ऐसी बेहुदा तमना लेकर इस दैलीस पर कदम रखने की कोशिक मत करना यह तुम्हारी जिंदगी का सौदा है तुम्हारी जिंदगी का सवाल है इसे खुद ही हल करो यह कर भी मत हना चला जाया वैसे जाना से जाना से खंगराम को खरीदने आए वीचे वीचे रूग जा बिटे Richie, Richie! Richie, Richie! Richie, Richie, Richie! Richie, Richie! Richie, Richie! Richie, Richie, Mary, Richie, कब बाय कर दो... मा? मä, मैं तेरे एलाज का पूरा परबंद करकर आया diva तो बिलकुल अच्छी हो जाए तेरे बाबुजी क्या कहते थे, तू नहीं आएगा और मैंने कहा, विजे, विजे मेरा बेटा है, वो मेरे लिए दुनिया को ठुकरा देगा, लेकिन मेरे पास जरूर आएगा, जरूर आएगा सुनिए, मैंना हमेशा कहती थी, मास से जादा बेटे को कोई लिए समझ सकता क्योंकि मा के प्यार की उम्र औरो के प्यार की उम्र से नौ मेने ज्यादा होती है, क्योंकि मानौ मेने बच्ची को अपने बेट में रखती है कोची पोजा हमा कोच बल माट एमा हाग हाग झाली हाद जड़ कश? झाली तू? कब दिए potentially जड़ के संभी है तुम्हारे लुटाब को आटाते हैं विल्टाइड से आपका फोन तो प्रॉट सब्सक्राइब नहीं करें अग्यारे जुए अग्यां में सफना परई नुक्साली सब्सक्राइब तो में काम करो, किसी भी हालत में रवी को संभाल लो और खुद महाँ पर जाकर, ख्रिया करम पर जितना भी पैसा लगे, उन्हें दे देना और हाँ, मुझे वक्त मिला तो मैं जुरूर हूँगा, ओके? विए तो में आपएबि हो, यहां फ하면서 कि इन्ति भूरा आपना मुझे पर नहीं एक प्रसिकता आपटए च्वर्ण हर लो माजी माजी यह क्या हो गया माजी आप हमें छोड़कर क्यों चले गए माजी हमें दो दिल आपकी सेव करने का भागा तो दिया होता माजी माब बाबुजी लिया क्या बताओ बेदा मैंने लाग कोशिश की फोन पे फोन किये लेकिन उनसे बात नहीं हुई हाई उनको तो यह भी नहीं पता होगा क्योंकि मागे दिहात हो गया है अगर उनको पता चल जाता बेटा तो उन सरूर आते सरूर आते बेटा तो बस असुमत बहाँ जो माजीते जी अपनी अवलाद पर बोज नहीं बनी वो मरने के बाद क्या बोज बनेगी जिन कादू के मुकदर में इसका बोज लिखा है आज भी वही इसका बोज उठाए गया किसे ही जुल पेम जिले आजही जब आजही डही जुलि agree आहाओ Гाँ आजहे अपनों जब अपनी दुनिया ठुकराती है जाने अंजाने में हाए निकल जाती है हाए लगेना तुझको दुआये मा दे कर जाती है मा का दिल मा कर जाएगा तेरा किया आगे आएगा सुख दुख है क्या फल करमों का जैसी करनी वैसी भरनी जैसी करनी वैसी भरनी जैसी करनी वैसी भरनी सबसे खुबसूरत सबसे उंची इमारत मानी जाएगी यह बाबू जी इस देश की सबसे उंची इमारत तो बना रहे हैं आप मगर वो जमीन जिसने आपकी जिन्दीगी की इमारत को बनाया वो जमीन आज धस के मौत की गहराईयों में उतर गई और उसकी रत्यवर परवा तक नहीं है आपको इसे देख रहे हैं आप इस कलश में जलती हुई मम्ता की राक है उन हड्डियों के टुकड़े कि रोने आपकी हड्डियों को जनम दिया लाक की शकल में इसमें आपकी माह का शरीर बंदे बाबुजी वो शरीर जिसमें आपको नौ मैने अपनी कोक में रखा और उसका अपने ये सिला दिया कि उसकी अर्थी को काना देने के लिए आपके पास वक्त नहीं था आप अपने परताओं से जिन्दी की भर उनका दिल जलाते आए और जब उनको जलाने का असली वक्त आया तो आपने अपनी आखे ही फेर ली बेटे का सबसे बड़ा फर्ज होता है मा के तूद का कर्ज उतारना उसकी चिता को आप लेकिन आप आप तो पैसा कमाने में इतने मसरूफ रहें कि आपने वो कर्ज भी नहीं उतारा नभी इन सब बातों के लिए यही जगी है क्या बाबू जी मैं तो सिर्फ यह कहने के लिए आयाँ कि अब भी वक्त है अब ही वक्त है मा के आइसानों के सागर में फर्ज के चंद कत्रे अदा करने का धर्म के अनुसार अस्तियों का विसर जन किये बिना मरने वाले इनसान की आत्मा को शांती में मिलती मगर आपके पास तो इतना वक्त ही नहीं है कि इस राख को ले जाकर अपने हातों से गंगा की लेरों में विसरजन करें इसलिए इसलिए मैं इस कलश को आपके पास लेके आया हूँ कि आप इसे सिर्फ छू दीजिए बाकी फर्ज में अधा कर दूँगा चुँए बाबुजी क्या सोच रहे बाबुजी किंते सर्मा रहा इन लोगों से यहाँ पर जितने बड़ आदमी मवजूद है इन लोगों में से कोई ऐसा आदमी नहीं जो बिड़ा मभाब की इस धर्थी पराया है बाबुजी चुँए इसे बाबुजी चुईए इसे चुईए बाबुजी शुक्रिया बाबुजी बहुत बहुत शुक्रिया मगर जाने से पहले एक पात कहके जाना चाहता हूँ जिस चिता की आग में मेरी दादी जल गई उसी आग में मेरा और आपका रिष्टा भी जल गया जो गम जो दुख आपने अपने माबाब को दिये खबाब की बारी है जब आपकी अपनी ये इकलोती ओलाद आपसे जुदा हो जाएगी ना तब आपको पता चलेगा कि आउलाद की जुदाई का दर्द मौत की दर्द से भी जादा होता है अब आपका मेरा कोई रिष्टा नहीं मैं जा रहा हूँ बाबुजी आपको छोड़कर हबेशा हबेशा के लिए रवी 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 को वाट तुम्हारा हस्पं कुत्ते की तरह भोगता है और तुम्हारा कुत्ता मूँ में बैग अठाकर ऑफिस को चला जाता है वह मैं कोड गरलिंग दे परऊग्यशन ने रालो कॉर। मिसस्स भंडारी मौर। वह लों की तबीयत ख्राब है और जल्दबाजी में मेरे compounder ने आपके पती को कुत्ते का और कुत्ते को पती का इंडेक्शन लगा दिया था हाँ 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 इसलिए मैं उस compounder को निकाल दिया और आजकल में इडली सामर खाता हूँ केख खाना छोड़ दिया उसमें वो मक्षिया डाला करता था पार्टा ही बिजनिस था जी उसका हाँ हाँ आप चिंदा मत कीजिए वो नहीं है अब मेरी डाल इंकम बाउंडर है हाँ आप एक काम कीजिए अपने पती और कुट्टे दोनों को एक सास या ले आई तो मैं आपके पती मैंसे कुट्टा पन और कुट्टा मैंसे पधी पन निकाल दूगा यह तो बाँ आप तक खेले डॉक्टर खाओ डाली खाओ मैं बिखारी नहीं हूँ आपका मरीज हूँ मरीज हो का महीने पहले कमाल अभी तक जिन्दा रही लगकी क्या हिलाज करवाया था आपसे जूट बोलने का इंडिक्शन लगवाया था आपसे लगवाने के बाद इतना जूट बोलना शुरू कर दिया के आदा शहर मेरी पीछे डंडा लेकर भाग रहा है मेरे जान के पड़ गए लाले है अब तो तु ही बचा ले हम दोक्तर अज किसा सुनी यह जोड़ो का अश्च में आके अज जोड़ो के जगड़े में कॉट में गवाय कोई देने चला गया सब्सक्राइब अचे लेकिन जट साहब के सामने जूट बोल दिया चरण जो कर चरण चरण हाँ जो अपने जुट से बाहर निकला है तो तो इघ्ड़ों ने अपने घागरें हिला हिला कर मुझे इतनी लाते बारे कि सीधा आपके दवा-खाने में आके गिरा हाा प्रफिसाब मुझे जूट से बचा लीजिए मुझे सच का इंजेक्शन लगा दीजे जली से प्लीड आप पकड में आया इसे कहते है जैसे को एसा डिखा? चारसो रुपय निकालो चासो रुपया जी हाँ दो complete का लगा डिखालो निकालो निकालो वह तर्भ माप असे तर्भ माप दे कि डगाने खिर हो से आ त avail any कर क qualification annih cloud I Gerade सुथ बॉलने का अशेक्षिव एक inertia इसके खूले बढ़े होंगे तक रहा देख रहा है तक हम पहाल औरurar कूल हुछ तक हरख रहा हा ह को बीचे और पहाल को लीचे कह हुछ प्रण जू इन डॉक्टर साब मैं आप से लिए बात पुछो पूछो यह जूद्ध अप्राइब अब तुम सच बोलने लगोगे कितना हस्ता डॉक्टर साब, एक सच मेरे पेट में उबल रहा है उबलो, उबलो, निकालो मैंने जो आपको सोसो के चार नोट दिये यह करक, करक यह सब जाली है जाली जाली तादर जी, इन काफ़ात पर दस्थखत कर दीजे किस चीज के काफ़ात ही है आज से बीस साल पहले मेरे बाबुजी ने आप से आपकी जमीन, धोके से जबत की थी उसे दुबारा हासिल करने के लिए मैं उन पर कानूनी कारवाई करना चाहता हूँ क्या कहूं तू भी अपने बाप के साथ वही कर रहा है जो तेरे बाप ने अपने बाप के साथ किया था तो तुच्विय और उसमें फर्क क्या रही है जमीन आसमान का फर्क है उन्होंने धोका दिया था और मैं अपना हक वसूल कर रहा हूँ जब मैं इतना सा था तो मुझे मेरे दादा जी ने सिखाया था कि हक सच्चाई का दूसरा नाम है उसे पाने के लिए भले अपनी जान की बाजी लगानी पड़े तो लगाता ना मगर उसे हासिल करके रहना मैं उस सिख्चा को आज तब भूला नहीं हूं दादा जी मैं अपना हक हासिल करके रहूंगा भले यह दिनिया इधर की उतरफ जाए अपने बाप के साथ वह कानूनी कारवाई करेगा मुझे कचैरी लेकर जाएगा वो इसी दिन के लिए पाल पोस्कर बढा कि अमने उसे सर आपका लीगल एडवाइजर होनी की हैसिस से मेरा आपको यह बताना फर्द है कि अगर आपने इस नोटिस के जवाब में कोई भी कानूनी कदम उठाया तो आप यह केस हार जाएंगे क्योंकि आपने अपने पिताजी का जो बंगला दोके से हासिल किया था सही मानों हो उस पर रवी कही हख है सर एक काम करते हैं वो जो आपका मड आइलेन वाला बंगला खाली पड़ा है उसे बेच का साट लाक रुपर का बुक्तान करते हैं मैं समझता हूँ यह आपके लिए बेहतर होगा रवी तो कमाल का लड़का है मैंने उसे कितना समझाया कि सगाबाप है मैं साट लाक रुपर का नूटीस मत बीच साथ दूस्तों रुपर कम कर दें आप कहते हैं तो खामोश हो जाते हैं क्या कह रहा है मिस्ट निशल एक महिरा पहले मैंने अपनी प्रोजेक्ट रिबॉर्ट समिट कर आई थी और आप आप कह रहें क्या आपके सेंटरल आफिस ने मेरा प्रोजेक्ट रिजेक्ट कर दिया क्यों वाई इसलिए कि उस जमीन को आपने चार करोड में खरीदा है और उस जमीन का रियल वैलुईशन सिर्फ तीन करोड है जमीन खरीदने में एक करोड का नुखसान और उस जमीन पर आप कितनी भी उुची बिलिंगे बनाएं कितने ही महंगे फ्लैट्स बनाएं और कितने ही उुची कीमत पर बेचें फिर भी उस जमीन पर आपको 50 लाग का नुखसान आपको और हमारा बैंक ऐसे नुखसान के परपोजल को फैनांस नहीं करता है एक बात और मिस्टर गुल्शन विजय वर्मा ने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया तुम्हें उकसाया के तुम उची से उची बोली बोलो और तुमने अपना एक क्रोल का नुखसान कर लिया पॉपर दिखा दिया नीचे दिखा दिया एक एक कमरा खोल के दिखा दिया पसंद तो आया होगा लो पसंद आने जिसी बात भी क्या है वो तो सब ठीक है लेकिन विजे बाबु का है बस अभी आते ही होंगे लो वो आदे कितनी लंबी उमर है उनका नाम लिया वो हाजिर हो गए मिस्टर मैंने इने सब कुछ दिखा दिया है कर से लगा चुट जिए जगह तो ठीक है और आप ते जो रकम बोली है साट लाख रुपए वो भी ठीक है हमें सौदा मन्जूर है इसलिए यह लीजे एडवांस पांच लाख रुपए ठैरिये सौदा तो आपने तै कर लिया मगर अफसूस गलत किया जिया बाबुजी शायद यह भूल रहा है कि मेरी एकिस्वी साल गेरा पर यहने के बल्टे पर बाबुजी ने यह बंगला मुझे बतौर तौफे में दिया था इसलिए इसलिए बेजने का हक मेरा है सिर्फ मेरा और आपकी इतला के लिए अर्ज है कि फिलाल मैं इस बंगले को बेजने के मूड़ मने हूँ रभी रभी बेटे है मेरे विजय बाबु यह क्या मजाग लगा रखाया आपने अगर आइंदा आपने ऐसा मजाग किया ना तो हमसे बुरा कोई ना होगा कर दो हमसे इतला कर वाल मैं को बाबु यह का रहां green का मतने बाबु mee वे-ग-वे इतला कर दो इतला कि दूना है तो हमसे प्रफे/. कि इतला कि वे वेुगे प्र रफे आप कि यह प्टमीजी है किस के हुकम से तुमने यह बोड़ बदला है तुम्हें मालूमनी की घर मेरा है रभी क्या है बाबुजी के घर तो आपका है मगर माबाप के घर का बोर्ड बदलने के लिए एक लवती अउलाद को किसी की इजाज़त लेने की जरूरत नहीं पड़ती है बोल गया बाबुजी आज से 25 साल पहले आपने भी तो इसी तरह गंगा लक्षमी निवास का बोर्ड निकालकर विजयस अपना अपार्टमेंट्स बनवाया था और अगर गंगा लक्षमी निवास विजयस अपना अपार्टमेंट्स बन सकता है तो विजयस अपना भवन र यह तो मेरे दादा जी श्री गंगाराम जी के संसकार है जो मैं आपके साथ शराफस से पेश आ रहा हूँ रवी तुम्हें अपने मावथ से भी बात करने की तमीज नहीं है तमीज सिखाने का हाक उले होता जिने तमीज का मतला मालूम हूँ मुझे तो शर्म आती है अपने आप पर कि मैंने तुम्हें इसी फरेभी और लाल्ची माखी कोक से जनम लिया रवी रवी चिलाए मत चिलाना मुझे भी आता है इससे पले कि मैं अपनी हाथ से चले जाए ऐसे आओ रदा बोड़का दरवा दबन करो रवी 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 सप्ला क्या हुआ सप्ला विजे रवी नहीं मैंने बहुत बुरा खौप देखा है क्या खौप देखा तुम्हें विजे रवी नहीं रवी नहीं मर सत्यसा नहीं कर सकता नहीं कर सकता नहीं कर सकता नहीं कर सकता मुझे मेरा रभी चाहिए यह दंड व्याहिदार मुझे मुझे कुछ नहीं चाहिए मुझे मरा रभी को लादो मैं उसके बगेद नहीं जी सकते मुझे मरा रभी को लादो रभी बेटे शाहर का इतना बड़ा सेट मेरे आफिस में बस कर रभी बस कर शब्दों के तीर मार मार कर मुझे और जक्वी मत कर बेटे बेटे मुझे में आप सेहने की शक्ती नहीं रही मैं आप तूट चुका हूँ अच्छा बड़ी चल्ली तूट गया आप बेटे मैं खुक्त आपको और अगर तूट अपने बाप से सब को छीन कर उसे उसे मौताज बनाना चाहता है तो मैं gdy मेरी तौलत मेरी सारी जाइदात में तेरे हुआ लेकरता है या वैसे मेरे पास है वो वो सब कुछ तेरा है यह यह इस तो कुछ ले ले अगरे चाहिए है तो ले जाने है खर चल बेटे घर चल आपके जुबान से ये मिठे अंदाज वाले जुम्ले सुनकर बड़ा अजीब लगता है ऐसा लगता है जैसे एक डाकू जिंदेगी भर सारी दुनिया के घर लूटता आया और जब खुद का घर लूटने की बारी आई तो घबरा कर वो डाकू साधू बन गया बसकर बेटे बसकर वैसे अपने बेटे को पाने के बदले में क्या क्यों मत अदा कर सकते हैं आप जो जो तु मांगे का बेटे जो मांगूं मत दे सकते हैं आप बेटे एक बार मांगे तो देख तो सबसे पहले आपको उस छूट का करज अदा करना होगा जो आज से 20 साल पहले आपने मुस्से कहा था कि मेरे दादा दादी मर चुके मेरे दादा दादी की उन खुशियों को वापिस करना होगा जो आपने उन से चीन ली उनकी जिन्दगी कावो एक एक साल एक एक दिन एक एक पल वापिस कीजिए जो आपने अपनी जिल्म की आग में चला कर राख कर दिया उनके हस्वों का हिसाब दीजिए जो उन बुडों ने पिछले 20 साल में बहा है मेरे दादी के जितने की वापिस कीजिए बाबुजी जो आपका इंतजार करते करते इस दुनिया से चलता से अगर आप ये सब कुछ वापिस कर सकते हैं तो मैं आपके साथ चलने के लिए तया हूँ यादे बाबुजी एक बार आप इनम उसे कहा था कि बिजनसमेन का वक्त बहुत किंती होता है उसे फजल बातों में जाया नहीं करना चाहिए समझ क्या समझ क्या बिटे समझ क्या समझ क्या जब आपके अपनी एक लौती उलाद आपसे जुदा हो जाएगी ना तब आपको फटा चलेगा कि उलाद की जुदाई का दर्द मौत की दर्द से भी ज़दा होता है लेकिं मेरे एक बात याद रखना बिटे तुमारी उम्र मेरे तजरुबे से बहुत कम है तुमने उतनी दीवादिया नहीं देखी है जितनी मैंने तुम जैसे बिखने वालों की बर्बादिया देखी है एक दिन आएगा जब तुम छाती पीट पीट के दुनिया को अपनी बर्बादी का किस्सा सुनाना चाहोगे लौा सुनने वाला कोई नहीं होगा सिर्फ रोने वाले तुम होगे लौा लाले तुम होगे लौा प्लादी लौा लौा क्या बात है अच्तम इस गई कर है भाट जी बोली-बोलता तू है जाला बट्टे मुझे परबाद करने के लिए बाट जी बोली-बोलता तू मगराज में तुझे इतना उच़ा पहुचा दूगा के हमें इश्या के लिए बॉलती है अच्छा तो बहुत उन्ची बोली बोलता है अभी, कुछ लोगों ने सेरे डैडी पे हमना कर दिया अच्छिए, किक्त T इ proprio वज स λगता है! एाचाम कर लेकान मुश्दि! बिल माठे क looking at you पर्दियर निक Alic touch me! तर्दियर फ mouldड़ी व mushroom! उब बनाउ Assange परकिल मुश्दै झाल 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 तुने तुने मेरे बाबुजी पे हाथ उठा था झाल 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 यृ झाल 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 जल्दी, मैं अभी आता हूँ जबी डॉक्टर साब, हमारा रभी कैसा है? उसके जानगों को खत्रा तो नहीं? अभी कुछ कहानी आ सकता जितना कुछ मेरे बस में है, मैं करूंगा बाकी जिन्दगी देना ना देना, उसके हाथ में छॉक्टर साथ जितना कज में है जितना, जानक साथ जुक्टर साथ जान फो नहीं जानन सकता जानना कि अब दो कि अब दो कि अब हमारा रवी जाने कि इसके दुआओं ने जाते जाते मरी इसके दुबारा जिंदगे दिरवादी कभी-कभी उपर व Whole doctor के हाथों से चमतकार करवा देता है आज भी चमतकार हुआ है इलाज ने गार आप दोनों मुरीज के कौन है हाम उसके अबाप है दौक्ற साफ अगर मुरीज बात करने कWhat कि हालत में तो क्या हम लोग ऐसे मिल सकते हैं जी बात कर दों कि मरीज यहां को स्लीप ए इस अपने अच्छोंठे में हैं ह। क्योंने टॉल्ट जाप शिर्वेक्पा टॉल्ट जा सिर्वेक्पा आइस्ट्रमी सॉड़ी अमारे गुनाम के इतनी बडी सजा जे रहा है इतनी बडी अब अब जाए जोगा रवी कैसे है बिटी जस्पूत्र को आप जैसे दादा की प्रारत ना मिले उसके बान मौत क्या बगाड़ सकती है मगर आज तुने अपने अपने दादा का दिल दुखाया है मेरे बेटे ने मेरे साथ किया तो मेरे पोते में और मेरे बेटे में क्या फरक रहे जाएगा मैं सारी जिंदीगी अपने बेटे के हाँ तो दुख उठाता रहा तो क्या इस बुड़ापे में अपने पोते के हाँ तो दुख उठा हूँगा बोल बेटे क्या मैं कभी आपको दुख दे सकता हूं मैं अपने मावाब को उनकी गल्दियों का ऐसास दिलाने की कोशिश की उन्हें इस सबक दिखाने की कोशिश की कि अपने माबाप को ठुकरा देती है तो उनकी दिल की कैसे टुकड़े टुकड़े हो जाते है अपने इस दादा की बात याद रखना उपर वाले ने संसार में हर चीज की एक हद बांध रखी है माबाप अपनी अवलाद को सजा दे सकते हैं मगर उसके एक हद है उसको चाटा मार सकते हैं उसका खून तो नहीं कर सकते हैं उसी तरह माबाप चाहे कितने खराब हों कितने गुम्रा हों कितनी बुरे हों मगर वलाद अपने माबाप को सजा नहीं दे सकती ये धर्म कहता है, ये मजब कहता है, ये गीता कहती है बेटे याद है न मैंने तुझे बच्पन में सिखाय थे सब कुछ मुझे सब याद है रदाजी मुझे सब याद है मगर मगर ये वारा कुछ से कही है क्या आप मुसे दुखी नहीं है? ना बेटा, ना आप मुसे दुखी नहीं है मैं अपने पोते से कभी दुखी हो सकता हूँ दादा जी आप रात भर नहीं सोये मैं रभी के पास बेठते हूँ, आप जाके आरम कीजी पास पास अप German क्याव पास क्यात आप अप इप बेटा, 20 साल से मैं जिस अंजाम की सूरत तुम्हें दिखाने की कोशिश कर रहा था और तुम इंकार कर रहे थे आज देख लिया ना उस अंजाम को पेटे, इनसान की जिन्दगी काईने की तरह होती है फरक इतना है कि आम आईने में हम जो हरकत करते हैं उसकी तस्वीर उसी वक्त नजर आ जाती है मगर जिन्दगी वह आईना है कि आज किये वे हरकत की तस्वीर बरसों बाद नजर आती है और तब तक सुधारा करने के लिए बहुत देर हो चकी होती है बेटा हाँ बाबजी बिल्कुल ठीक है रहे बिल्कुल ठीक मैं गुनेगार हूँ पापी हूँ तभी तो मेरा बेटे ने अपने जानबा खेलकर मेरी जानबा जाने के बावजुर हमारी सूरत देखने जिनकार कर दिया इसलिए बाबजी मैं सबकु छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए जा रहा हूँ बाबजी मैं जा रहा हूँ बाबजी कहां चले जाओगी कहीं भी जा मैं अपने पापों का फ्राइशन कर दो को बाबजी जगा बदे लेने से इंसान धुड़ी बतर जाता है बिटे जगा मत अपना दिल बदलो अपने ख्यालाद बदलो वो जो दिल में लालत की भावना जो जगा किये बैठी उसको उखाड़ के बार फैंक दो ये लालत बहुत खराब चीज है ये इनसान को गुमराही के रासे पे ले जाती है ये पाप के रासे पे ले जाती है ये पाप के रासे पे ले जाती है और पाप के रासे पे चलने के बाद इनसान जुनने की भर सुका मून नहीं देख सकता है हराम की दवलत, इंसान को शुरू शुरू में सुख जरू दीलाती है मगर बात में ले जाकर एक ऐसे दुख के साखर में धकेल दे ती है जहां मरते दम तक सुख का किनारा कभी नजर नहीं आता है इसलिए इस बात को मान ले दुनिया के सामने इलान कर कि पाप के रास्ते बेचलने के बाद इनसान कभी सुखी ने रहे सकता है ये बात तेरे काम आएगी तेरे अवलाद के काम आएगी और इंदोस्तान के बिगड़े वे कुरोड नोजवानों के काम आएगी और उनके माबाप दिल खोल कर तुझ दौई देंगी बेटा कर वैसे बता है कि बता है वैसे मापना आधा da मेजा आज मेजे आज में नहे माबाप मिले है बाब ची मैं अपरी जानता हूं मगर मैं मैं अपने माबाब को उनだけ और देते हैं अगर अगर मुज्से कोी गल्दी हुई हो तो मुझे मांवब करती चैना पापची, मुझे माप करतीजी, मैं पुछाइब सबसे बरी पूजा है, मत पिता की सेवा सबसे बरी पूजा है, मत पिता की सेवा पिसमत वालों का ही, मिलता है ये मौका हाथ से अपने खोमत देना, मौका ये खिदमत का जन्नत का दर खुल जाएगा, तेरा किया करी रख्या है, मौका हाइब हुष भोजल झाल